हाँ जी, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Raj Meena official पर। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर एक सीरीज़ चल रही है जिसमें अपन हर मंथ का एक लास्ट के अंदर पूरा की पूरा कंपाइल करके एक वीडियो आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं, जिसमें जनवरी 2024 से दिसंबर 2024 तक आर एस प्री को टारगेट करके ये वीडियो है। और जैसा हमने अगस्त महीने का वीडियो अपलोड कर चुका है जिसके ऊपर आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है। और अब हम जुलाई मंथ की बात करने वाले हैं और इसके अंदर जो है मुमल, क्रोनोलॉजी और कॉस्मोसिस और जितने भी current affairs की मैगजीन्स आती है, विजन वगैरह, इन सब का कंपाइल करके उन सब का निचोड़ विकास सर के द्वारा प्रोवाइड करवाए गए ये हैंड रिटन नोट्स है, ये विकास सर के द्वारा बनाए गए हैं। इसका पीडीएफ आपको, पीडीएफ का लिंक आपको मिल जाएगा। साथ में विकास सर के जो ऐप है उसके ऊपर भी आपको ये पीडीएफ जो है वो अवेलेबल हो जाएगा, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हो। और जो अभी नए हैं वो इस वीडियो को तीन चार बार देख लेना, और जिन्होंने ये पीडीएफ पहले से एक दो बार पढ़ रखा है वो इसे रिवीजन के तौर पे देख लेना। ये एक से डेढ़ घंटे में आपको राजस्थान का इंटरनेशनल, नेशनल और साइंस, टेक, स्पोर्ट्स और जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे के सारे इसमें कम कंपाइल कर लिए गए हैं। तो इसका पूरा पूरी playlist का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप सारे के सारे मंथ का देख सकते हो। तो अभी हम इसमें से बजट स्किप कर रहे हैं, ठीक है। बजट अगर आपको पढ़ना है तो ये मेंस के अकॉर्डिंग है, तो आप वहाँ पे जाके पढ़ सकते हो। प्री के अकॉर्डिंग आपको अगर कुछ फैक्ट लगता है तो आप वहाँ जाके देख लेना। तो अब शुरू कर देते हैं। सबसे पहले अपन अंतर्राष्ट्रीय की बात कर लेते हैं, इंटरनेशनल की। इंटरनेशनल में कौन सी थोड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। तो सबसे पहले जो है वो भारत के प्रधानमंत्री की विदेशी यात्रा हुई है, तो दो जगह हुई है, एक तो रूस में, एक ऑस्ट्रेलिया में। तो रूस के साथ में अभी हाल ही में जो है वो बाईसवां शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ है, ठीक है। और जो अपना द्विपक्षीय व्यापार है उसको 2030 तक सौ बिलियन सौ बिलियन डॉलर करने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। और बाकी जो वहाँ के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है उनको वहाँ का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है, जिसे the Order of Saint Andrews the Apostle, ठीक है, ये है। तो ये आप इसमें से कुछ भी ट्रिक पकड़ लेना। एक कीवर्ड जैसे इसमें सेंट है, ठीक है, तो ये एक एक कीवर्ड आपको पकड़ना है क्योंकि वहाँ ऑप्शन में मिलेगा आपको, तो वैसे आपको याद हो जाएगा। फिर जो ऑस्ट्रेलिया वाला है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर हाल ही में जो है वो यात्रा की है। बाकी इनमें से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते, सीधा सीधा ऐसे ही पूछेगा कि हाल ही में कहाँ पे यात्रा की है, तो आपको उसी पर्पज़ से मैं इसमें क्वेश्चन आंसर बताऊंगा। फिर जो अपने विदेश मंत्री है एस जयशंकर, सुब्रमण्यम जयशंकर, ठीक है, इन्होंने हाल ही में मॉरिशस की यात्रा की है। तो इसके अंदर इन्होंने बताया कि वहाँ पर इन्होंने जो है वो मैत्री उद्यान का उद्घाटन किया है। मैत्री उद्यान का मॉरिशस के अंदर इन्होंने उद्घाटन किया है, ठीक है। फिर इसके अलावा हिंद महासागर में एक एटोल समूह है, तो वहाँ पर मॉरिशस और यूके के बीच में इसको लेके विवाद चल रहा है, तो भारत ने जो है मॉरिशस का इसके अंदर समर्थन किया है। फिर कुछ सूचकांक है, सूचकांक की बात कर लेते हैं। ये सूचकांक जिससे कि पिछली बार भी पूछा गया था, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछ सकते हैं। तो इसमें आपको याद रखना है, एक तो आ, कौन जारी करता है, एक भारत की रैंक क्या है और शीर्ष स्थान पर कौन है, ठीक है। तो सबसे पहले अपना है यहाँ पर हैनले पासपोर्ट वाला, ठीक है। तो ये हैनले पासपोर्ट इसको जारी करता है, भारत की रैंक इसमें 82 है, ठीक है। और फर्स्ट है जो सिंगापुर है, लास्ट वाला अफगानिस्तान है। बाकी जो कॉस्ट ऑफ लिविंग सिटीज़ है, लिविंग सिटीज़ रैंकिंग के अंदर जो सबसे पहले है वो मर्सर है, और इसमें जो अपने भारत के जो शहर है वो है बॉम्बे, दिल्ली, चेन्नई। तो बॉम्बे, दिल्ली और चेन्नई तीन शहर इसके अंदर शामिल है। रैंक इतनी इंपॉर्टेंट इसमें है नहीं, वैसे देख लो अगर 136, 165 और 189। जो हांगकांग है इसमें टॉप वन पर है। बाकी इसमें विश्व प्रशंसा सूचकांक है, इसको संयुक्त राष्ट्रीय सतत विकास समाधान, ठीक है, नेटवर्क ये जारी करता है। इसमें भारत की रैंक जो है वो एक सौ छब्बीस छब्बीसवीं है और इसमें जो टॉप पर है वो फिनलैंड है और लास्ट में जो है वो अफगानिस्तान है। फिर वैश्विक शांत वैश्विक शांति सूचकांक है, इसको जारी करता है। इसमें एक इको इकोनॉमिक्स एंड पीस, तो आपको बस कीवर्ड पकड़ने हैं। इसमें वैश्विक शांति के अंदर एक सौ सोलहवीं रैंक है और जो टॉप पर है वो आइसलैंड है। और जो जनरेटिव एआई इनोवेशन इंडेक्स है, इसको भी जो बौद्धिक संपदा संगठन ये जारी करता है। और भारत ने इसमें जो है हाल ही में पाँचवीं रैंक हासिल की है, जिसने ब्रि, जिसने ब्रिटेन और जापान को पीछे छोड़ दिया। इसमें चीन टॉप पर है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। वापस से देख लेते हैं, तो हैनले पासपोर्ट के अंदर 82 रैंक है और लिविंग सिटीज़ के अंदर अपने तीन शहर है, बॉम्बे, दिल्ली और चेन्नई। विश्व प्रशंसा सूचकांक में 126 है, वैश्विक शांति सूचकांक के अंदर 116 है और एआई एआई इनोवेशन के अंदर अपनी पाँचवीं रैंक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसलिए मैं आपको दो बार बता रहा हूँ, एक बार और अपन इसको रिवाइज कर लेंगे। फिर ये पाकिस्तान में हाल ही में जो जनगणना हुई है, ये भी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी देख लो आप चौबीस पॉइंट जीरो चार करोड़ वहाँ की जनसंख्या है, जिसमें 96 परसेंट से अधिक जो है वो मुस्लिम वहाँ पर है। फिर एक अभी हाल ही में चर्चा में रहा था संघाई सहयोग संगठन, तो एस सी ओ, तो ये 1996 के अंदर बना था। 2017 के अंदर इसमें भारत और पाकिस्तान शामिल हो गए थे। वर्तमान में इसमें 10 देश है। तो 10 देश की ट्रिक आप ऐसे याद कर सकते हो, ट्रक और बी I P, ठीक है, ट्रक बी I P, इस इस तरह से आप कुछ ट्रिक वगैरह बना लेना। मैंने तो ट्रक बी I P वगैरह से देख रखी है, तो बाकी देख लेना आप अगर याद होता है तो। बाकी इतने इंपॉर्टेंट तो है नहीं। बाकी हाल ही में जो है वो ये इनकी जो चौबीसवां संस्करण हुआ है, ये कहाँ पर आयोजित हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर हुआ है, तो ये अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर, अस्ताना जो है अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर आयोजित हुआ है, ठीक है। अब और हाल ही में जो है बाकी ये कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन, कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन ये भी जो है वो इसकी हाल ही में जो है ये चर्चा में रहा है। तो इसमें कौन कौन से संस्थापक सदस्य हैं, तो इसके तीन संस्थापक सदस्य हैं, भारत, श्रीलंका, मालदीव, ठीक है। तो ये नीचे के याद रखना है, भारत, श्रीलंका, मालदीव, तीन ये नीचे हैं। उसके बाद में अपन आगे चलते हैं। इसकी हाल ही में जो है वो बैठक हुई है। दो अन्य सदस्य भी बने इसमें, मॉरिशस और बांग्लादेश, ये अभी 2024 के अंदर इसमें जुड़े। तो ये पूछ सकता है कि जो कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन है इसके अंदर दो नए सदस्य कौन से जुड़े हैं या कौन से नहीं जुड़े, तो इसमें मॉरिशस और बांग्लादेश का नाम आपको याद रखना है, मॉरिशस और बांग्लादेश, ठीक है। फिर जो है एशियाई आपदा तैयारी केंद्र, ये है एशियन डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस सेंटर। तो इसके अंदर जो है भारत ने अभी जो है 2024-25 के लिए जो इसकी अध्यक्षता भारत ने संभाली है। इसके अंदर जो अपने संस्थापक सदस्य हैं वो पांच तो अपने पड़ोसी देश है, भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान, चीन, नेपाल। इसके अलावा जो कंबोडिया, फिलीपींस और थाईलैंड, तीन नए देश है। तो कंबोडिया, फिलीपींस, थाईलैंड ये हैं और पांच जो है अपने पड़ोसी देश है। तो ये देख लेना आप। तो अभी हाल ही में जो है वो पूछ ये पूछेगा कि एशियाई आपदा तैयारी केंद्र हाल ही में इसकी अध्यक्षता किसने संभाली है, तो ये भारत ने संभाली है, ठीक है। बाकी तो इसमें और कुछ है नहीं इसमें। इसके अलावा जो बिम बिमस्टेक है, बिमस्टेक की विदेश मंत्रियों की बैठक जो है वो नई दिल्ली के अंदर हुई है। बिमस्टेक की विदेश मंत्रियों की बैठक नई दिल्ली के अंदर हुई है। फिर क्वाड है, क्वाड हाल ही में चर्चा में हुआ है। तो क्वाड के आपको सदस्य संस्थापक देश याद रखने हैं, भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो ऐसे याद रखना आप, एक तो अपने इंडिया के ऊपर है जापान और जापान के जस्ट इधर अपोजिट साइड पश्चिम में अमेरिका और नीचे जो है दक्षिण में ऑस्ट्रेलिया। फिर जो अभी हाल ही में जो है वो क्वाड की बैठक कहाँ पर हुई है, तो ये टोक्यो जापान में आयोजित हुई है। और 2024 में जो क्वाड का शिखर सम्मेलन है वो भारत के नेतृत्व में आयोजित होगा। ये याद रखना है कि हाल ही में जो बैठक हुई है वो तो टोक्यो जापान में हुई है और आने वाली जो है वो भारत के नेतृत्व में होगी। फिर कुछ समझौते हैं, तो भारत और ताइवान के बीच में जो जैविक उत्पादनों के लिए समझौता हुआ है, तो ये याद रखना है आपको, भारत ताइवान जैविक उत्पादनों के लिए और भारत और यूएसए का सांस्कृतिक संपदा की अवैध तस्करी को रोकना है, ठीक है। जो जहाँ से जो पुरातन इस वस्तुएं जहाँ की थी उनको वापस वहीं लौटाने के लिए। फिर जापान और फिलीपींस में, तो इन दोनों की जापान और फिलीपींस के बीच में ये समझौता हुआ है कि इनकी जो सेना है वो सेना एक दूसरे की धरती को यूज़ कर सकती है, ठीक है, एक दूसरे की धरती पर उतर सकती है और इनका यूज़ कर सकते हो जापान और फिलीपींस के बीच में। तो ये ऐसे पूछ सकते हैं डायरेक्ट, यह समझौता किन के बीच हुआ है, तो जापान और फिलीपींस। और भारत और मलेशिया के बीच में हुआ है खाद तेल के उपयोग को लेके, तो भारत और मलेशिया के लिए खाद तेल के उपयोग के लिए। फिर जो हाल ही में कुछ और नियुक्तियाँ हुई है विदेश में, तो अपन उसकी बात करें तो ब्रिटेन में, तो देखो इसमें से मेरे हिसाब से तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें सिर्फ वो है कि वहाँ पर कौन प्रधानमंत्री बना है या फिर वहाँ आपका कौन राष्ट्रपति है। इसके अलावा ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें इतने सारे फैक्ट लिख रखे हैं वो सब काम के है नहीं। तो जो ब्रिटेन में हाल ही में जो है वो प्रधानमंत्री बने वो कौर स्टारमर बने हैं। तो ये नाम याद रखना है आपको, ब्रिटेन के कौर स्टारमर प्रधानमंत्री बने। नेपाल में हाल ही में जो है वो के पी शर्मा ओली चौथी बार नेपाल के प्रधानमंत्री बने, के पी शर्मा ओली। और रामचंद्र पौडेल वहाँ के राष्ट्रपति है, ठीक है। इन्होंने उसे इन्हों, इन्होंने उसे शपथ दिलाई है। फिर रवांडा के हैं पॉल कागामे, तो रवांडा के हैं पॉल कागामे, ये चौथी बार ये चौथी बार देश के राष्ट्रपति बने, पॉल कागामे रवांडा के हैं। ईरान के हैं मसूद पजकिशियान, तो ये याद रखना है आपको, मसूद पजकिशियान ये ईरान के हैं, ये नौवें राष्ट्रपति बने। तो ये नौवे वव्वे भी रैंक याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको नाम पते होने पता होना चाहिए कि कौन कहाँ का बना है। उसके अलावा जो है वो जोस राउल मुलिनो, ये पनामा के राष्ट्रपति बने, जोस राउल मुलिनो पनामा में है। और डिक शूफ ये नीदरलैंड के हैं। और क्रिस्टन मिशेल, तो आप कुछ ना कुछ अटका लीजिए, जैसे इसमें क्रिस्टन मिशेल, तो ये देख इसमें भी इस्टोनिया, इसमें कुछ मिलता जुलता शब्द है, तो आप वैसे याद रखने की कोशिश करना। अगर आप भूल जाते हैं तो एक बार वापस अपन इन पांचों नामों को देख लेते हैं। तो जो अपने ब्रिटेन के अंदर है वो कौर स्टारमर है, और नेपाल के जो ने, नेपाल के जो प्रधानमंत्री है वो के पी शर्मा ओली है। रवांडा के जो राष्ट्रपति है वो पॉल कागामे है। ईरान के हैं मसूद, और जो पनामा के हैं जोस राउल मुलिनो, और डिक डिक शूफ है नीदरलैंड के, क्रिस क्रिस्टन मिशेल है एस्टोनिया के। अगर आपको स्पीड धीरे लग रही है तो आप इसको स्पीड में तेज़ करके देख लेना। और कुछ भी सुझाव आपके इससे रिलेटेड हैं, क्या सुधार करने चाहिए या फिर कुछ भी आपकी तरफ से राय हो तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर कमेंट करना, हम उसके ऊपर बिल्कुल अमल करेंगे। फिर हाल ही में जो है यूरोपियन यूनियन में नियुक्तियाँ हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो परिषद है वो एंटोनियो कोस्टा, इसको अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है। एंटोनियो कोस्टा ये जो यूरोपीय यूनियन के यूनियन यूरोप में जो यूरोपियन परिषद है इसके एंटोनियो कोस्टा इसके अध्यक्ष बने गए हैं। और बाकी आ, हाल ही में जो कुछ अभ्यास जो कि सैन्य अभ्यास है, इसमें पिच ब्लैक नाम से जो अभ्यास है वो ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रेलिया की जो एयरफोर्स है उस उसके द्वारा किया गया है। ये द्विवार्षिक अभ्यास है, इसमें बीस देश शामिल हुए हैं। फिर कुछ और जो जो द्विपक्षीय अभ्यास हैं, तो एक तो पिच ब्लैक ये ऑस्ट्रेलिया का है, ये याद रखना है। ये सीधा सा पूछेगा कि पिच ब्लैक किसने किया है या फिर किसका है, तो याद रखना है ये है ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स का। फिर है नोमेडिक एलिफेंट, ये भारत और मंगोलिया का है, यह हाल ही में मेघालय में आयोजित हुआ है। और मैत्री है ये भारत और थाईलैंड का है, ये थाईलैंड के अंदर ही आयोजित हुआ है, तो याद रखना आपको पिच ब्लैक ऑस्ट्रेलिया का, नोमिक एलिफेंट भारत मंगोलिया का, मैत्री भारत और थाईलैंड का है। फिर कुछ और फैक्ट है, ये ये जो है लाओस, ये रामलला पर डाक टिकट जारी करने वाला पहला देश है लाओस, रामलला पर डाक टिकट जारी करने वाला पहला देश है लाओस। फिर दुनिया की जो एआई है, जो दुनिया की पहली एआई वर्ल्ड ब्यूटी कॉन्सेप्ट विजेता बनी है वो मोरक्को की है और उसका नाम है किंजा लेसी। तो ये आपको याद रखना है, किंजा लेसी ये कंप्यूटर जनरेटेड एक इन्फ्लुएंसर है। किंजा लेसी ये जो एआई से जनरेटेड ब्यूटी थी उसके अंदर ये फर्स्ट आई है। इसके अलावा जो भारत की, जो भारत की तरफ से जो एआई मॉडल गई थी उसका नाम है जारा शतवारी, वो टॉप टेन के अंदर रही है। तो ये भी आपको याद रखना है कि जारा शतवारी टॉप टेन में रही है। फिर रोशनी नडार, तो इन्हें फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है मिला है। तो इस फ्रांस वाले सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour, तो यह याद रखना Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। तो विश्व की पहली high speed carbon fibre train किस देश ने चलाई है? तो ये चीन ने। ये सीधे सीधे फैक्ट पूछेंगे कि विश्व की तेज पहली हाई स्पीड ट्रेन किसने चलाई है? तो चीन ने। दुनिया की पहली हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली कॉमर्शियल फेरी जो सैन फ्रांसिस्को ने, हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली फेरी जो है वो सैन फ्रांसिस्को ने। थ्री डी प्रिंटेड इलेक्ट्रॉनिक अम्ब्रा का परीक्षण किसने किया? दुबई ने किया है। थ्री डी होलोग्राम युक्त नोट किसने बनाए? जापान ने बनाए। फिर बाकी और इसमें इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। तो अपना इंटरनेशनल दस बारह मिनट में कंप्लीट हो गया। अब अपन राष्ट्रीय की थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर अपन जो है वो राजस्थान वाले पोर्शन देख लेंगे। फिर तो क्योंकि देखो इंडिया से थोड़े ज़्यादा इसमें क्वेश्चन आते हैं वहाँ पे। तो हाल ही में जो है वो यूपीएससी के नए जो चेयरमैन के रूप में नियुक्त किए हैं वो है प्रीति, प्रीति सुदन। इससे पहले जो है वो मनोज सोनी सर थे। हाल ही में आ, उनका ठीक है, उनका कार्यालय तो उन्होंने मतलब त्यागपत्र दे दिया, उसके बाद में प्रीति सूदन जो है यूपीएससी के चेयरमैन बने। बाकी इसमें इतना इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं, ये सब मेंस के अकॉर्डिंग इन्होंने बता रखा है। और जो हाल ही में नीति आयोग है, तो नीति आयोग ने जो नीति आयोग का जो सम्मेलन हुआ है, नौवीं बैठक हुई है। नौवीं बैठक के अंदर इन्होंने जो विजन फॉर विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस तक का इन्होंने किया है। तो ये याद रखना है कि आपको हाल ही में जो बैठक हुई है इसमें विजन फॉर विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस तक रखा है। फिर S D G goal, S D G गोल के अंदर हाल ही में जो है वो पहले सत्रह गोल्स होते थे, लेकिन वर्तमान में जो है वो सोलह गोल हैं और इसमें से एक गोल हटा लिया गया है। तो वो गोल याद रखना है आपको, चौदह नंबर का जो गोल था वो था लाइफ बियॉन्ड वाटर, तो इसको शामिल नहीं किया गया है आपकी बार, ठीक है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और जो एस ये S D G India index है, ये जारी कौन करता है? तो ये नीति आयोग जारी करता है। तो ये नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया था, ठीक है। इसमें एक सौ तेरह संकेत है। ये याद रखना है आपको कि सोलह गोल और एक सौ तेरह संकेतक है और चौदह नंबर वाले को इसमें से हटा दिया गया है। और जो स्कोर इसके अंदर रहा है इसे चार श्रेणियों के अंदर बांटा जाता है, ठीक है। तो अब की बार जो टॉप में रहे हैं वो उत्तराखंड है, उसके बाद केरल है। तो ये याद रखना है, हर बार अपन केरल को याद रखते हैं, बट उत्तराखंड अब की बार टॉप पर है सेवेंटी नाइन रैंक के साथ में। और जो केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ टॉप में, सभी राज्यों के स्कोर में वृद्धि हुई है, लेकिन जो यूटीज़ है इसके इनमें जो है वृद्धि नहीं हुई। जो सबसे लोवेस्ट जो रैंकिंग में रहे हैं वो बिहार, झारखंड, नागालैंड, मेघालय। तो दो तो बिहार, झारखंड और एक नागालैंड, मेघालय पूर्व वाले। तो ये चार ही ऐसे राज्य हैं जो अग्रणी श्रेणी में नहीं है, बाकी सारे के सारे जो है अग्रणी श्रेणी में है। क्योंकि देखो इसमें चार होती है एस्पिरेंट, परफॉर्मर, फ्रंट रनर और अचीवर। तो अपने जो है वो चार ही ऐसे हैं जो परफॉर्मर में है, बाकी सब के सब जो है फ्रंट रनर है, ठीक है। और सब अचीवर कोई भी नहीं है। फिर जो अपना राजस्थान है तो राजस्थान का 67 स्कोर है और ये द, उन द, मतलब इसकी रैंक ओवरऑल 18 है, लेकिन ये टॉप 10 राज्यों के अंदर है जो फ्रंट रनर है उसके अंदर है। और जो राजस्थान राजस्थान ने जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है वो इंडेक्स जो एस डी जी गोल 7 है उसके अंदर किया है, जिसके वहनीय स्वस्थ ऊर्जा जो एनर्जी वाला पोर्शन है, क्योंकि राजस्थान में एनर्जी का काफ़ी ज़्यादा वो है तो इसलिए एनर्जी का वो है। इस, इसमें अपन ने हंड्रेड परसेंट जो है वो इसका गोल जो है वो अपन ने क्रॉस कर लिया। अचीवर श्रेणी में अपन इसके अंदर आते हैं। राजस्थान एकमात्र ऐसा राज्य है जो किसी कैटेगरी के अंदर हंड्रेड अपना स्कोर रखता है। फिर जो सबसे ख़राब प्रदर्शन रहा है वो अपना असमानता असमानता में कमी रही है, इसमें अपना फोर्टी नाइन ही अपना जो स्कोर है। फिर जो ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, इसके अंदर अनुसार भारत में वन वृद्धि के मामले में शीर्ष तीन देशों में भारत शामिल हुआ है, चीन, ऑस्ट्रेलिया, थर्ड नंबर पर भारत है। तो ये भी याद रखना है, हाल ही में अपन जो वन वृद्धि के मामलों में थर्ड नंबर पर है। फिर विश्व जनसंख्या की ये जो है ये भी इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये जारी किया गया है। इसके अंदर उन्होंने बताया दो हज़ार चौवन तक जो है वो वन पॉइंट सिक्स नाइन अरब जो है वो अपनी जनसंख्या हो जाएगी और सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश बनने के लिए हमें अभी इक्कीस सौ तक जो है वो टाइम लगेगा। तो ये इतना इम्पोर्टेंट है नहीं। और ये ये investment in the well well being, तो investment in the well being इसके अंदर जो है आ, अपने परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। इसके अंदर जो युवा प्रतिनिधि थी वो सुश्री प्रिया राठौड़ थी और इन्होंने जो है वो बाल विवाह जैसी चुनौतियों पर अपने विचार विचार साझा किए हैं। तो याद रखना है इन्वेस्टमेंट इन the wellbeing, तो इन्वेस्टमेंट इन the wellbeing के अंदर प्रिया राठौड़ थी जिन्होंने जो है बाल विवाह के ऊपर जो है वो अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। फिर कुछ जो कार्यक्रम और योजना है, तो इसमें सबसे पहले अपन महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में है लाड, लाडला भाऊ योजना, ठीक है। तो ये योजना क्या है, तो इसके अंदर क्या है कि दस लाख युवाओं को जो है मुख्यमंत्री की तरफ से प्रशिक्षण इंटर्नशिप करवाई जाएगी और इंटर्नशिप में जो है इंटर्नशिप के बाद में जो जो ट्वेल्थ पास है उन्हें छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे, जो डिप्लोमा वाले हैं उन्हें आठ हज़ार और जो ग्रेड जो ग्रेजुएशन अपनी स्नातक पूरी कर चुके हैं उन्हें दस हज़ार रुपये प्रति माह जो है वो दिया जाएगा कंपनसेशन के तौर पर, या फिर आप वो समझ सकते हो, ठीक है। तो बारहवीं पास को छः हज़ार, डिप्लोमा वालों को आठ हज़ार, ग्रेजुएशन वालों को दस हज़ार रुपये प्रति माह ये दिए जाएंगे दस लाख युवाओं को। ये महाराष्ट्र की योजना है, लाडला भाऊ योजना। बाकी सब जगह लड़कियों से रिलेटेड योजना चलती है, तो महाराष्ट्र ने बोला कि हम लड़कों के लिए चलाएंगे, लाडला भाऊ योजना है चलिए। फिर बिहार है, बिहार के अंदर हाल ही में जो है वो एंटी पेपर लीक कानून बन चुका है, जिसमें दस वर्ष तक का कारावास होगा और एक करोड़ रुपये का जुर्माना लगेगा। ये दोनों पे जो चोरी में जो भी इसमें घपलेबाजी में सम्मिलित होंगे सबके ऊपर किया जाएगा। और इसके अलावा जो देश की पहली वुमन, जो देश की पहली ट्रांस वुमन सब इंस्पेक्टर बनी है उसका नाम है मानवी मधु कश्यप, जो कि बिहार पुलिस के अंदर है। तो मानवी मधु कश्यप ये देश की पहली वुमेन सब ट्रांस वुमन सब इंस्पेक्टर बनी है। तो विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर भी जो है वो पूर्वी चंपारण बिहार में है। तो ये तीन चीज़ याद रखनी है आपको। और एक अपन ने पीछे पढ़ के आए थे कि रामलला की जो वो थी लाओस जो था वो लाओस में जो है वो रामलला पर टिकट जारी किया था। तो रामायण का मंदिर बिहार में है। फिर उत्तर प्रदेश की बात करें तो जैसे अपने दिल्ली है, दिल्ली के दिल्ली में अपने एनसीआर क्षेत्र जिसमें अपना अलवर, गुड़गांव वगैरह आते हैं, तो ऐसे ही जो है हाल ही में उत्तर प्रदेश ने भी जो है वो अपना एनसीआर क्षेत्र बनाने की घोषणा की है, जिसमें छः राज्यों को यहाँ पर शामिल किया जाएगा। और जो इसका बोर्ड होगा उसके अध्यक्ष होंगे मुख्यमंत्री और उपाध्यक्ष होंगे मुख्य सचिव। और जो सारस क्रेन की संख्या है वो अभी उन्नीस इक्यानवे आठ मतलब उन्नीस हज़ार नौ सौ अट्ठारह हो गई है। ये उत्तर उत्तर प्रदेश राज्य वन विभाग द्वारा ये जारी किए गए आंकड़े दो जो 2023 की तुलना में इसमें वृद्धि हुई है। मध्य प्रदेश के अंदर हाल ही में एक सबसे ज़्यादा एक टीम के द्वारा सबसे ज़्यादा पौधा लगाने का रिकॉर्ड बनाया गया है, जो कि 11 लाख पौधे इन्होंने लगाए हैं। और जो प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किया जाएगा प्रत्येक जिले के अंदर, जो कि मध्य प्रदेश में किया जाएगा। इसका शुभारंभ जो है इंदौर से कर दिया गया है गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। तो याद रखना है आपको, पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस कहाँ पर बनेंगे, तो ये मध्य प्रदेश में खुद बनेंगे प्रत्येक जिले में। फिर लोकपथ मोबाइल ऐप, ये भी इन्होंने ही लॉन्च किया है। हरियाणा के अंदर हाल ही में जो अग्निवीर थे, इन्हें जो है कांस्टेबल, फॉरेस्ट गार्ड जैसी प्रतिमत भर्ती परीक्षाओं के अंदर दस परसेंट आरक्षण दिया जाएगा। और ये जो अपने सेंटर ने भी ये घोषणा कर रखी है, ठीक है, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भी ये बोल रखा है दस परसेंट आरक्षण के लिए। इसके अलावा जो राजस्थान है, राजस्थान के मुख्यमंत्री ने भी घोषणा कर रखी है कि राजस्थान पुलिस, जेल प्रहरी जैसी भर्तियों में हम भी आरक्षण देंगे। फिर जो असम है, असम के अंदर जो मुस्लिम विवाह पंजीकरण अधिनियम था उन्नीस सौ पैंतीस का, उसे रद्द कर दिया है। तो ये पूछ सकता है कि मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम कब का है, तो 1935 का। इसे किस देश ने, हाल ही में किस राज्य ने जो है वो रद्द किया है, तो असम ने किया है। फिर जो झारखंड है, झारखंड के अंदर जो दिव्यांग विश्वविद्यालय खोला गया है, कहाँ पर, रांची में। झारखंड में दिव्यांग विश्वविद्यालय खोला गया है रांची में। और जो झारखंड के अंदर जो अभ्रक की खदानें होती है वहाँ पर बाल श्रम से मुक्त कर दिया गया है। तो जो भी छोटे बच्चे थे चौदह साल तक के, उनके सबको जो है वहाँ से मुक्त करा दिया गया है। हिमाचल प्रदेश के अंदर जो शून्य बिजली बिल के प्रावधान को युक्ति संगत बनाने की योजना को मंजूरी मिली है, तो शून्य बिजली बिल के प्रावधानों के लिए हिमाचल प्रदेश। फिर उसके अलावा कुछ और योजनाएं जैसे अस्मिता परियोजना है, तो ये अस्मिता परियोजना चल रही है। इसका उद्देश्य है कि भारतीय भाषाओं में शैक्षणिक संसाधनों की उपलब्धता को बढ़ाना है। इसके अंदर पाँच वर्षों के अंदर जो है वो लगभग बाईस हज़ार, मतलब भारतीय भाषाओं में बाईस हज़ार पुस्तकें विकसित करना है। तो तो ये है कि अलग अलग जो है अलग अलग लैंग्वेजेस के अंदर जो है वो बुक्स वगैरह को उपलब्ध करवाना। फिर जो प्रोजेक्ट परी है, इसका है पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया, तो ये संस्कृति मंत्रालय की है। इसका उद्देश्य है कि आधुनिक विषयों और तकनीकों को शामिल करते हुए भारत की कलात्मक विरासत से प्रेरणा लेने वाली सार्वजनिक सार्वजनिक कला को सामने लाना, मतलब अपना जो आर्किटेक्ट है उसको बढ़ावा देना, ठीक है, आधुनिक विषय से जोड़ते हुए। तो ये संस्कृति मंत्रालय के द्वारा चला गया परी है, इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रख लेनी है। फिर वन साइंटिस्ट वन प्रोडक्ट योजना शुरू की गई है, जो कि अपना जो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है इसके द्वारा शुरू की गई। इसके अंदर जो पचपन जो पाँच हज़ार पाँच सौ इक्कीस वैज्ञानिक है, इनको एक उत्पाद, एक तकनीक, एक मॉडल, एक अवधारणा के ऊपर इनको पेश करने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें जो आपने जितने भी अनाज, तिलहन, चारा फसलें, गन्ने हैं, इनके इनके समय जो छप्पन फसलों की जो है वो तीन सौ तेईस किस्मों को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। छप्पन फसलों की तीन सौ तेईस किस्मों को यहाँ पे लॉन्च किया गया है। तो ये किसका है? One one scientist one product योजना, तो ये कृषि अनुसंधान का है। ऐसे मत समझना कि ये इसरो, डीआरडीओ वगैरह का है, तो ये अपना कृषि अनुसंधान का है। फिर जो नैनो उर्वरक सब्सिडी योजना है, इसके अंदर जो है वो किसानों को उर्वरक पर पचास परसेंट की सहायता दी जाएगी। और जो अपना ए जी are to योजना है, मतलब एग्रीकल्चर टू, तो ये वाली योजना के तहत इसके अंदर पचास परसेंट तक किसानों को फ्री दिया जाएगा। इसके साथ ही जो है वो अमित शाह ने जो है नेशनल कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन लिमिटेड के तहत भारत ऑर्गन भारत ऑर्गेनिक गेहूं आटा को लॉन्च किया है। तो भारत ऑर्गेनिक गेहूं आटा को अमित शाह ने लॉन्च किया गया है। फिर अपन थोड़ा सा अब इकोनॉमी वाले पोर्शन में आ जाते हैं। तो जो अपने तो इसमें जो वैश्व वे, वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं में भारत की भागीदारी को सशक्त बनाए, नीति आयोग द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर है। जो अपने इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट होते हैं उसके अंदर जो है वो 500 बिलियन डॉलर तक का लक्ष्य जो है वो 2030 तक अपने को करना है। तो याद रखना 2030 तक कितने बिलियन डॉलर का अपने इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण को बढ़ावा देना है, मतलब जो भी अपने जो कंप्यूटर वगैरह इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें चिप वगैरह बनती है, तो इसके अंदर दो हज़ार तीस तक अपने को जो है वो पाँच सौ करोड़ का जो है वो लक्ष्य को हासिल करना है इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण के अंदर। फिर जो वाइट लेबल एटीएम के शुल्क शुल्क होते हैं, इसके अंदर जो है इनके अध्यक्ष है व्हाइट लेबल एटीएम क्या होते हैं, जो गैर बैंक होती है उनके द्वारा स्थापित एटीएम और जो होते हैं उनसे रिलेटेड होती है। तो इनके जो अध्यक्ष होते हैं वो है सुनील मेहता। तो ये आपको याद रखना है, सुनील मेहता ये सीईओ भारतीय बैंक संघ के। तो ये सुनील मेहता है, इसके अध्यक्ष है जो कि व्हाइट लेबल एटीएम के शुल्क ढांचे की समीक्षा है तो समिति बनी है, उसके अध्यक्ष है सुनील मेहता। तो जो व्हाइट लेबल एटीएम शुल्क ढांचे की समीक्षा है तो समिति है, उसके अध्यक्ष सुनील मेहता है। और ये जो इनका एक एक अधिनियम है वो 2007 के तहत अधिकृत है। तो इसके अलावा हाल ही में एक रिपोर्ट आई है जिसमें जो निवेश भारत के अंदर निवेश करने वाले जो विदेशी देश है, भारत में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कौन से करते हैं, तो ये क्वेश्चन अच्छा है, ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। तो जो भारत में सबसे अधिक निवेश करते हैं वो यूएसए, सिंगापुर, लग्जमबर्ग, आयरलैंड और मॉरिशस है। तो याद रखना है टॉप थ्री तो आपको याद होनी चाहिए, USA, Singapore, Luxembourg, USA, Singapore, Luxembourg, USA, Singapore, Luxembourg, उसके बाद आयरलैंड, मॉरिशस, आयरलैंड, मॉरिशस। तो मॉरिशस को पीछे छोड़ते हुए आयरलैंड ने हाल ही में जो चौथा स्थान प्राप्त किया है, ये आपको याद रखना है। और जो अपने रॉफटॉप और सौर प्रणाली है, रॉफटॉप और सौर प्रणाली, उसके लिए जो अपन एडीबी का एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो है वो अपनी सहायता कर रही है और लगभग 240 बिलियन डॉलर का ऋण अपने को दे रखा है, ठीक है। तो रॉफटॉप और सौर प्रणाली में कौन सी बैंक सहयोग कर रही है, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक सहयोग कर रही है। और ग्रीन फाइनेंशियल तो ये सिडबी द्वारा वित्त पोषित है, ठीक है। तो ग्रीन फाइनेंसिंग तो ये सिडबी द्वारा वित्त पोषित है, एक बिलियन डॉलर का जो है वो एमएसएमई उद्योगों को देगी, ठीक है। फिर एक ग्रीन चारकोल संयंत्र, तो ये गुरुग्राम फरीदाबाद हरियाणा में है। तो ये याद रखना कचरे से जो है ग्रीन चारकोल बनाने की लिए, तो ग्रीन चारकोल संयंत्र कहाँ लगाया गया है? तो गुरुग्राम फरीदाबाद में लगाया गया है। फिर है भारत का पहला जो है वो पहला वैश्विक ऑडियो विजुअल और मनोरंजन शिखर सम्मेलन, तो भारत का पहला विश्व का ऑडियो विजुअल और मनोरंजन सम्मेलन कहाँ है? तो ये गोवा के अंदर जो है वो आयोजित होने वाला है, नवंबर में होगा। फिर है इंडियन मोबाइल कांग्रेस, तो ये नई दिल्ली के अंदर होगा। इंडियन मोबाइल कांग्रेस अक्टूबर में नई दिल्ली में होगा। इसकी थीम थी भविष्य अब है। तो ये इसका आयोजन करता कौन है? दूरसंचार विभाग है। तो ये आपको याद रखना है, इंडियन मोबाइल कांग्रेस कहाँ आयोजित होगी? नई दिल्ली के अंदर। विश्व का पहला ऑडियो वीडियो मनोरंजन सम्मेलन कहाँ होगा? गोवा में। और ग्रीन चारकोल संयंत्र गुरुग्राम, गुरुग्राम हरियाणा के अंदर है, ठीक है। और बाकी ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। फिर जो मोई, मो, मोइदम है, ये भारत का जो है वो फोर्टी थ्रीवा विश्व धरोहर स्थल है, जो यूनेस्को के अंदर जो फोर्टी थ्री वाला जो मोइदम नाम से एक असम की जगह है, असम के जो चराईदेव ज़िले हैं, असम के चराईदेव ज़िले की जो मोइदम है, ये मोइदम है एक जो शाही परिवार होते हैं इनके कब्रिस्तान है, तो उसको जो है हाल ही में यूनेस्को ने शामिल किया है। इसकी जो फोर्टी सिक्सवीं जो मीटिंग थी जो कि भारत मंडपम दिल्ली के अंदर आयोजित हुई थी, विश्व धरोहर समिति जो कि यूनेस्को वाली है, उसके अंदर जो फोर्टी सिक्सवीं बैठक हुई थी ये भारत मंडपम नई दिल्ली में हुई थी, उसके अंदर हाल ही में जो इसको फोर्टी थ्रीवा स्थान दिया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये क्वेश्चन आने का है कि हाल ही में जो है फोर्टी थ्रीवा विश्व धरोहर स्थल कौन सा है, तो ये मोइदम है, ये कहाँ पर है? तो ये असम में है। तो वर्तमान में टोटल फोर्टी थ्री जो है वो ऐसी चीज़ों को इसमें शामिल कर लिया गया है। तो इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं? तो एक तो है सांस्कृतिक धरोहर होती है, जो एक प्राकृतिक धरोहर होती है, एक मिश्रित होती है। तो मिश्रित हमारी है कि प्राकृतिक वाली सात है और सांस्कृतिक धरोहर पैंतीस है, ठीक है। और ये पैंतीस वाली जो सांस्कृतिक धरोहर है इसी में मोइदम को शामिल किया गया है। और देश की सबसे लंबी सुरंग ये थाने से बोरीवली के अंदर खोदी गई है, लगभग ग्यारह पॉइंट आठ किलोमीटर की है। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नीचे से ये गुजरेगी, ठीक है। तो ये याद रखना है, इसका हाल ही में उद्घाटन जो है नरेंद्र मोदी ने किया है। तो याद रखना है कि देश की सबसे लंबी सुरंग थाने से बोरवली और ग्यारह पॉइंट आठ किलोमीटर है। शिंकुला टनल प्रोजेक्ट ये लेह में है, शिंकुला टनल प्रोजेक्ट ये लेह के अंदर है। और, और जो एशिया की पहली प्री क्लिनिक नेटवर्क सुविधा है ये फरीदाबाद हरियाणा में है। तो एशिया की पहली प्री क्लिनिक नेटवर्क सुविधा ये फरीदाबाद हरियाणा से शुरू की गई है, फरीदाबाद हरियाणा से। जो बाघ नख है ये छत्रपति शिवाजी महाराज का बाघ नख था, ये ब्रिटेन से भारत लौटा दिया गया है। तो जो छत्रपति शिवाजी महाराज का था ये ब्रिटेन से भारत लौटा दिया गया है। तो याद रखना है बाघ नख ये इसका संबंध किससे है? तो छत्रपति शिवाजी महाराज से। और ये हाल ही में कहाँ से लौटा है? तो ये ब्रिटेन से लौटा है बाघ नख। तो ये उनका बाघ का पंजा टाइप का कोई हथियार था। फिर हथियार प्रणाली का जो स्कूल है, हथियार प्रणाली का स्कूल है, ये हैदराबाद के एयरफोर्स स्टेशन में स्थापित किया गया है। तो ये याद रखना है आपको, हथियार प्रणाली का स्कूल ये हैदराबाद में है। फिर जो बाकी लगभग इतना ही है। अब जो अंतरिक्ष और रक्षा, डिफेंस और अपने जो है इससे अपन रिलेटेड चीज़ें याद कर लेते हैं। तो जो अभी एरियन सिक्स रॉकेट है, ये यूरोप का एरियन सिक्स रॉकेट है, जिसे हाल ही में जो है वो गुयाना से, फ्रेंच फ्रेंच गुयाना से जो है वो इसे अंतरिक्ष में भेजा गया है, ठीक है। तो ठीक है, तो ये चार वर्षों बाद में जो है वो सफल हुआ है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना एरियन सिक्स रॉकेट किसका है, तो यूरोप का है। इसमें यही क्वेश्चन बनेगा कि एरियन सिक्स रॉकेट किसका है, तो यूरोप का है, कहाँ से लॉन्च किया है, फ्रेंच गुयाना से। और ब्लू ओरिजिन, ब्लू ओरिजिन ने जो है मानव अंतरिक्ष मिशन के लिए भारत के साथ साझेदारी की है। तो जो अपने इसके अंदर जो एक रॉकेट है इसका नाम है न्यू शेप्ड। तो इसमें प्रयुक्त जो प्रयुक्त रॉकेट है ये है न्यू न्यू शेप्ड। इसके अंदर क्या है कि ये कार्यक्रम चला रहे हैं। इस कार्यक्रम में ये है कि जिन देशों के लिए अभी अंतरिक्ष में अंतरिक्ष में बहुत कम या कोई अंतरिक्ष यात्रा नहीं भेजा गया है उसके लिए है। तो जो भी जिस जिन देशों ने अभी तक अंतरिक्ष में ज़्यादा यात्राएँ नहीं की है उन उनके लिए जो है एक कार्यक्रम चलाया गया है। और इस कार्यक्रम को किस किस ने चलाया, तो ये ब्लू ओरिजिन ब्लू ओरिजिन ने और ने चलाया है। और इसके अंदर जो है वो सेरा, एक सेरा नाम से कंपनी है, ठीक है, और ब्लू ओरिजिन, इन दोनों का संयुक्त कार्यक्रम है जिसमें जो भारत को अभी साझेदार देश, भारत को साझेदार देश बनाया है। इसमें क्या है कि ये जो अपने कार्मन रेखा होती है, कार्मन रेखा से भी आगे लगभग ग्यारह मिनट की यात्रा कर या, यात्रा पर लेके जा ले जाएंगे, ठीक है। तो कार्मन रेखा से भी ऊपर 11 किलोमीटर की यात्रा करवाई जाएगी। तो सेरा और ब्लू ओरिजिन ने हाल ही में किसके साथ ये समझौता किया है, तो ये भारत के साथ में ऐसा समझौता किया है। फिर जो अपने डीआरडीओ का जो दूसरा चरण था, इसके अंदर दूसरा चरण में जो बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है, तो ये कहाँ किया है, तो चांदीपुर ओडिशा में किया है। तो याद रखना है आपको कि डीआरडीओ द्वारा दूसरे चरण की बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण चांदीपुर उड़ीसा में हुआ है। तो इसके अंदर जो अपनी जो एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम वाली जो मिसाइल थी, वो जब पृथ्वी वाली जो मिसाइल फेल हो जाती है या फिर वो उसको ए, मतलब उसको महसूस नहीं कर पाती मिसाइलों को या फिर डिटेक्ट नहीं कर पाती, तब जाके ये जो एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम है ये यूज़ में होता है। तो इसमें देख लो आपकी दो तरह की होती है, एक तो पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम और एक होती है एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम। तो पृथ्वी वाली होती है, इसका जो अपन एक अलग से उन्नत उन्नत जो वर्जन है, लेटेस्ट जो वर्जन है उसका नाम है पृथ्वीमन, पृथ्वी से पृथ्वीमन। और जो एडवांस वाली है उसका नाम है अश्विन, अश्विन, ठीक है। तो अग्नि का जो अग्नि का जो उन्नत वर्जन है वो तो है अश्विन और पृथ्वी का जो है वो प्रद्युमन है, ठीक है। तो अभी हाल ही में जो अपन ने एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम वाली का यूज़ किया है, और ये कहाँ पर किया है, तो चांदीपुर उड़ीसा के अंदर अपन ने ये किया है। तो अपना जो सिस्टम है वो सिर्फ केवल और केवल बैलिस्टिक मिसाइल हमलों के विरुद्ध ही जो है अपनी कार्रवाई करता है। फिर त्रिपुट है, त्रिपुट क्या है, तो त्रिपुट एक जंगी जहाज है, तो जहाज यार्ड है, ठीक है। <clears throat> तो ये जो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड है इन्होंने बनाया है। तो ये त्रिपुट क्या है, तो वो डायरेक्ट पूछेगा कि त्रिपुट एक क्या है, तो त्रिपुट एक जंगी एक जहाज़ है, भारतीय नौसेना का एक जहाज़ है, ठीक है। तो उसका नाम एक तीर के ऊपर रखा गया है, बाकी इसके अंदर इतना कुछ है नहीं। फिर जोरावर जो है डी डी I D O द्वारा निर्मित एक स्वदेशी हल्का टैंक है। तो ये जोरावर क्या है ये भी याद रखना आपको, डी आर डी ओ द्वारा विकसित है कि ये हल्का टैंक है। और त्रिपुट क्या है, तो एक भारतीय नौसेना का एक जहाज़ है जो कि गोवा शिपयार्ड द्वारा लॉन्च किया गया है। और अपने जो बैलिस्टिक मिसाइल का जो अपना रक्षा प्रणाली है उसका सफल परीक्षण कहाँ किया है, तो चांदीपुर उड़ीसा के अंदर किया है। और जो अपन एरियन सिक्स रॉकेट था ये किसका है, तो ये यूरोप का है। ये कहाँ से लॉन्च हुआ है, तो फ्रेंच गुयाना से लॉन्च हुआ है। और ब्लू ओरिजिन जो सेरा और ब्लू ओरिजिन ने मिलकर के एक अंतरिक्ष का जो कार्यक्रम चलाया है इसमें किसको शामिल किया है, तो इसको हाल ही में भारत को इसमें शामिल किया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य फैक्ट इसमें इतने जो गार्डन शिप अपना जो गार्डन शिप यार्ड है, ठीक है, जो garden reach ship yard engineers वाला है, उसने जो है वो एक समुद्री टन टग बनाने के लिए हाल ही में बांग्लादेश के साथ समझौता किया है। तो गार्डन शिप यार्ड ने जो है वो बांग्लादेश के साथ में एक समझौता किया है हाल ही में। और जो भारतीय जो भारतीय जो आदित्य एल वन था, इसका जो होलो ऑर्बिट था एल वन, इसमें जो सूर्य का एक चक्कर कितने दिन में पूरा किया है, तो वन सेवेंटी एट डे के अंदर ये पूरा किया है। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है याद रखना कि जो अपना आदित्य एल वन का जो होलो ऑर्बिट था उसने सूर्य का एक चक्कर कितने दिन में पूरा किया है, तो वन सेवेंटी एट डेज के अंदर उसने पूरा किया है। अब अपन राजस्थान वाले पे चलते हैं, फिर इसके बाद में अपन जो है स्पोर्ट्स वगैरह और पुरस्कार और कुछ इंपॉर्टेंट व्यक्ति वगैरह वो देख लेंगे। तो राजस्थान के अंदर हाल ही में जो हर हरिभाऊ बागड़े हैं, ये अपन अगस्त में भी पढ़ चुके हैं, तो ये इनको फोर्टी फाइव राज्यपाल नियुक्त किया गया है, ये महाराष्ट्र के हैं। इसके अलावा कुछ और जनों की नियुक्ति हुई है वो भी अपन देख लेते हैं। तो झारखंड के जो <clears throat> झारखंड के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार है, छत्तीसगढ़ के हैं रामेन डाका, मेघालय के हैं सी एच विजयशंकर, तेलंगाना के जिष्णु देव वर्मा और सिक्किम के ओम प्रकाश माथुर। सिक्किम वाले भी अपन पहले पढ़ चुके हैं, राजस्थान वाले भी अपन पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। उसके अलावा इधर सी पी राधाकृष्णन ये जो कि महाराष्ट्र के हैं, गुलाब चंद कटारिया पंजाब और चंडीगढ़ के हैं, लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जो कि असम के हैं। तो लक्ष्मण प्रसाद आचार्य असम के हैं, गुलाब चंद कटारिया पंजाब के हैं, पहले पढ़ चुके हैं। सी पी राधाकृष्णन महाराष्ट्र के हैं, सिक्किम के ओम प्रकाश जी हैं, तेलंगाना के जिष्णु देव वर्मा, मेघालय के विजय शंकर, छत्तीसगढ़ के रामायण डाका, झारखंड के संतोष कुमार, राजस्थान के हरिभाऊ बागड़े। फिर जो अपनी सोलहवीं विधानसभा है उसमें उपनेता प्रतिपक्ष नियुक्त किए गए रामकेश मीणा को, और जो उपनेता प्रतिपक्ष रामकेश मीणा है, लेकिन नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली है, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली है, उपनेता प्रतिपक्ष रामकेश मीणा है। जो एस आर वेंकटेश्वर मूर्ति की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है, तो ये समिति है जो अपना छठवां जो टाइगर प्रोजेक्ट के रूप में कुंभलगढ़ को बना रहे हैं, तो इसकी समीक्षा के लिए है।
प्रदेश में जो छठा टाइगर रिजर्व है इसकी सीमा हेतु एक रिपोर्ट तैयार करने ग्यारह सदस्यों की एक समिति है जो कि किसकी अध्यक्षता में है, तो ये एस आर वेंकट जो वेंकटेश्वर मूर्ति है इनकी अध्यक्षता में है। तो एस आर वेंकटेश्वर मूर्ति की अध्यक्षता में छठवें जो टाइगर रिजर्व है, टा, टाइगर रिजर्व कौन सा है, कुंभलगढ़ टाइगर रिजर्व है। तो इसके लिए इसकी सीमा के लिए मंजूरी है के लिए समिति गठन की है। जो अपने नए सूचना आयुक्त है वो एम एल लाठर साहब है, यह प्रदेश के पांचवें मुख्य सूचना आयुक्त है एम एल लाठर। तो ये नाम याद रखना, ये क्वेश्चन इंपोर्टेंट है, एम एल लाठर ये मुख्य सूचना आयुक्त है, तो ये याद रखना। इसके अलावा तीन अन्य सूचना आयुक्त भी है, तो एक तो सुरेश चंद्र गुप्ता, महेंद्र कुमार पारक, सुरेश चंद्र गुप्ता, महेंद्र कुमार पारक, टीकाराम शर्मा, सुरेश चंद्र गुप्ता, महेंद्र कुमार पारक, टीकाराम शर्मा, ठीक है। और जस्टिस श्री चंद्रशेखर, तो ये राजस्थान उच्च न्यायालय के नए न्यायाधीश बने, जो कि मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो एम एम श्रीवास्तव तो मुख्य न्यायाधीश है। और हाल ही में कौन से न्यायाधीश की नियुक्ति की गई, तो जस्टिस श्री चंद्रशेखर की। जो टोटल पचास मुख्य न्यायाधीश अपने इसमें हो सकते हैं। तो आया जो अनायना सिंघवी है, अनायना सिंघवी जयपुर की है और हाल ही में जो भारत में international dance counselling United Nation की सदस्य के रूप में चयनित की गई है। तो अनायना सिंघवी का संबंध जयपुर से है। हाल ही में जो है इंटरनेशनल डांस काउंसलिंग में यूनाइटेड नेशन की सदस्य के रूप में चयनित की गई है। फिर कुछ अभियान है, हरियालो राजस्थान अभियान, ये मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जी ने चलाया था उनके माता जी के साथ छः july 2024 को। इसके अंदर जो है दस फीट ऊंचाई के दो लाख पौधे लगाने हैं तथा जो है दस लाख पौधे जो है रियासती दरों पर उपलब्ध करवाए जाएंगे। तो हरियाणा राजस्थान अभियान ये हरित राजस्थान अभियान के तहत है। इसके अंदर दस लाख पौधे रियायती दरों पर जो है वो उपलब्ध करवाए, सस्ती रेट पर दस लाख पौधे जो है वो उपलब्ध करवाए जाएंगे। हरियाणा राजस्थान अभियान। एक पेड़ माँ के नाम अभियान, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी के बाद में जो है अपने राजस्थान के अंदर भी लागू किया है एक पेड़ माँ के नाम अभियान। फिर माँ के नाम पे कर दिया और ऐसे कर दिया, तो फिर एक एक गौ माता के नाम पे कर दो, तो गौ माता के नाम पे जो है हिंगोलिया गौशाला जयपुर में से शुरू हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि एक वृक्ष गौ माँ के नाम कहाँ से शुरू किया गया है, तो हिंगोलिया गौशाला जयपुर के अंदर से ये शुरुआत की गई है। इसका इसमें कौन कौन से विभाग शामिल है, तो ये देख लो आप, एक तो गोपालन विभाग, पशुपालन विभाग, डेयरी विभाग, मत्स्य और देवस्थान विभाग भी इसके अंदर शामिल है। तो देवस्थान विभाग भी शामिल है, ये याद रखना है। फिर जो अपना मिशन वन रक्षण एक अभियान चल रहा है, मिशन वन रक्षण 2024, मिशन वन रक्षण, इसके अंदर 25 लाख पौधे लगाएंगे। तो इसमें जो अपना एक स्वयं स्वयंसेवी संघ जो एनजीओ है वो है द इंडियन फाउंडेशन. तो याद रखना आपको कि मिशन वन रक्षण के अंदर कौन सा एनजीओ समर्थन कर रहा है, द इंडियन फाउंडेशन नाम से एक संस्था है, वो सहयोग यहाँ पर कर रहा है। फिर जो चिकित्सा विभाग है उसने भी वन वृक्षारोपण एक अभियान छेड़ दिया, जब सभी कर रहे हैं तो, क्योंकि जून के अंदर, जून जुलाई में आज इस बार काफ़ी ज़्यादा जो है गर्मी पड़ी थी, तो सभी जो है पौधे पौधे लगा रहे थे। तो और जो चिकित्सा विभाग ने बोला कि हम क्यों पीछे रहे, तो चिकित्सा दिवस होता है एक जुलाई को, तो याद रखना आपको चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है, तो एक जुलाई को। तो उन्होंने भी जो है वो एक लाख पौधे लगाएंगे और उनको पाँच साल तक उनकी देखरेख करेंगे। फिर एक व्यक्ति एक पेड़ अभियान भी शुरू कर दिया गया है।
ठीक है। फिर प्लास्टिक नहीं जूट, ये राज्यपाल कलराज मिश्र के द्वारा शुरुआत किया गया अभियान था, जो कि दैनिक भास्कर न्यूज़पेपर का पर्यावरण जागरूकता अभियान है। तो याद रखना है प्लास्टिक नहीं जूट सही, तो ये दैनिक भास्कर का एक अभियान है। ये कलराज मिश्र जी जो अपने पुराने राज्यपाल थे उनके द्वारा शुरुआत की गई है। आंगनबाड़ी चलो अभियान, तो तीन से छः वर्ष के बच्चों को जो है आंगनबाड़ी के अंदर एडमिशन दिलाया जाएगा। स्टॉप डायरिया अभियान, तो जो हाल ही में ये मुख्यमंत्री जी द्वारा शुरू किया गया है, इसके अंदर जो ओ आर एस और जिंक की गोलियां जो है वो पाँच वर्ष तक के बच्चों को दी जाएगी। घर घर जाकर पाँच वर्ष तक के बच्चों को ओ आर एस और जिंक की गोलियां दी जाएगी। और आभा I D जो है वो <clears throat> आभा I D बनाओ अभियान भी जो है एक जुलाई से चालू कर दिया गया है। तो आभा आभा I D क्या होती है, तो आभा I D चौदह संख्या का जो जैसे अपना आधार कार्ड वगैरह होते हैं, ऐसे एक आभा I D बनेगी जिसमें पूरी की पूरी पेशेंट की जो भी मरीज होगा उसकी डिटेल्स, पूरी बीमारी कौन सी क्या है वो सब कुछ आ जाएगा। इसमें जो है चौदह संख्या का एक डिजिट होता है, तो ये आपको याद रख लेना है। फिर संपूर्णता अभियान जो कि एस डी जी लक्ष्यों के साथ कुछ इन्होंने छः मानक रखे हैं, तो उस छः मानकों के आधार पर ये नीति नीति आयोग द्वारा एक जारी किया जाता है। तो संपूर्णता अभियान नीति आयोग द्वारा चलाया जा रहा है। इसमें जो राजस्थान के पाँच जिले, टोटल पूरे भारत के अंदर एक सौ बारह जिले हैं, उसमें से राजस्थान के पाँच जिले लिए गए हैं, तो वो याद रखने आपको आकांक्षी जिला कौन से है, तो जैसलमेर, सिलोही, सिरोही, बारह, धौल धौलपुर, करौली। तो धौलपुर, करौली, बारह, सिरोही, जैसलमेर ये शामिल किए गए हैं। और जो अपने ब्लॉक है सत्ताईस इसके अंदर ब्लॉक शामिल किए गए हैं, और जिले कितने हैं पाँच, तो ये आपको याद रखना है। फिर अवार्ड सूबेदार पवन यादव, ये झुंझुनू के निवासी हैं, इन्हें जो है कीर्ति चक्र से नवाजा गया है। तो याद रखना है सूबेदार पवन यादव का संबंध झुंझुनू जिले से आता है, सूबेदार पवन यादव का संबंध झुंझुनू जिले से आता है। और मरणोपरांत जो शौर्य चक्र है वो किन्हें मिला है, तो जो अपने उदयपुर के तो हैं मेजर मुस्तफ़ा बोरा, और जो हनुमानगढ़ के हैं विकास भांबू, तो इन दोनों को जो है मरणोपरांत शौर्य चक्र मिला है। कीर्ति चक्र किसे मिला है, तो ये सूबेदार पवन यादव को। मरणोपरांत शौर्य चक्र किसे मिला है, शौर्य चक्र मिला है मुस्तफ़ा बोरा उदयपुर के हैं, और विकास भांबू जो कि हनुमानगढ़ के हैं। फिर और इसके अलावा हाँ जो स्पार्क अवार्ड है वो हनुमानगढ़ नगर परिषद को मिला है, ये याद रख लेना आप कि जो स्पार्क अवार्ड है ये हनुमानगढ़ नगर निगम को मिला है, तो नगर परिषद को मिला है हनुमानगढ़ नगर परिषद स्पार्क अवार्ड, तो ये आपको याद रख लेंगे। अशोक राठौड़ जो कि ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं ये। और जो अपनी निःशुल्क दवा योजना के संचालन में राजस्थान देश भर में जो है वो प्रथम स्थान पर आया है, ये आपको याद रख लेना है। बाकी और इसमें और जो अपना जो अपना एक विश्वविद्यालय अपना राजस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर के अंदर है, तो केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर में है, जो नई दिल्ली के अंदर हाल ही में एक सरकारी उपलब्धियों के अंदर जो अवार्ड मिला है, तो वो याद रखना है कि राजस्थान के केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर को मिला है। तो हाल ही में जो उत्कृष्ट उच्च शिक्षा में उत्कृष्टता है तो प्रथम अवार्ड मिला है, तो वो अपने अजमेर वाले यूनिवर्सिटी को, अजमेर यूनिवर्सिटी को मिली है, उच्च शिक्षा में उत्कृष्टता हेतु अवार्ड उन्हें मिला है।
बाकी तो कुछ चर्चित जो स्थान है तो वो अपन देख लेते हैं। तो जो सबसे पहला जो चर्चित है मानस अभियान, ये जो अपने हनुमानगढ़ है, हनुमानगढ़ के अंदर नशा मुक्ति के लिए मानस अभियान चलाया जा रहा है। और जो बीकानेर के अंदर हाल ही में जो है वो कॉकरोच और जो पाँच करोड़ वर्ष पुराने कॉकरोच एवं कीटों के जीवाश्म मिले हैं, तो ये बीकानेर में है। याद रखना है आपको कि कॉकरोच वाले जो पाँच करोड़ वर्ष पुराने जीव जीवाश्म मिले हैं वो बीकानेर में मिले हैं। तो जो आईआईटी अपना जोधपुर है, आईआईटी जोधपुर जो है वो बीटेक की पढ़ाई जो हिंदी में करवाने वाला है, ऐसा देश का पहला आईटीआई बना है, तो ये आईटीआई जोधपुर है। फिर पोखरण में सोलर प्रोजेक्ट लगाए जाएंगे, जैसलमेर में पड़ता है। और जो देवनगरी स्वच्छता अभियान, तो यह यहाँ पर एक नारलाई गाँव है, यहाँ पर स्वस्थ स्वस्थता एवं जल संरक्षण हेतु संचालित किया जा रहा है। तो पाली के अंदर है देवनगरी स्वच्छता अभियान, इसके अंदर नार नारलाई गांव जो है वो इसमें रहा है। और इसके अलावा जो भीलवाड़ा है, भीलवाड़ा के अंदर जो मांडल पड़ता है, तो भीलवाड़ा में मांडल है, तो राज्य का पहला ब्लॉक बना है जहां जल जीवन मिशन के तहत हर घर के अंदर जो है वो जल पहुंच चुका है। तो जल हर घर में जल कहाँ पर पहुंच है, तो मांडल के अंदर। मांडल कहाँ पड़ता है, ये भीलवाड़ा के अंदर है, ठीक है। फिर उसके बाद में सलूम्बर, सलूम्बर के अंदर जो सलूम्बर है, सलूम्बर के अंदर जो है वो पहल अभियान, तो पहल अभियान कहाँ से है, तो ये सलूम्बर जो कि नया जिला बना है, पहल अभियान का यहाँ पर ही शुरू किया है, जाके सरकारी योजनाओं को सौ परसेंट डिजिटल डिजिटल हेतु जागरूकता अभियान, तो सौ परसेंट डिलीवरी हेतु जागरूकता अभियान कहाँ पर है, तो सलूम्बर के अंदर है। तो क्योंकि नया जिला बना है तो यहाँ पर जो है वो सौ परसेंट योजनाओं की डिलीवरी की जाए। फिर अपने जो उदयपुर में है, तो उदयपुर में दो चीज़ें, एक तो झामर कोटला जो कि जीवाश्म पार्क के साथ साथ यहाँ पर जो है वो जीवाश्म पार्क के साथ में जियो हेरिटेज साइट भी है, तो ये झामर कोटला अपने को पता ही पढ़ते ही अपन ज्योग्राफी में। फिर प्रदेश का पहला भू प्रबंध एवं राजस्व अपील न्यायालय का जो कैंप भी वो यहीं लगा है। तो उदयपुर में हाल ही में प्रदेश का पहला भू प्रबंधन एंड राजस्व अपील न्यायालय का कैंप भी यहीं लगा है। फिर जो बांसवाड़ा में, बांसवाड़ा में एक छोटी सरवन पंचायत है, छोटी सरवन पंचायत बांसवाड़ा की, यहाँ पर जो है हाल ही में अट्ठाईस सौ मेगावाट क्षमता का दे, देश का दूसरा सबसे बड़ा परमाणु परमाणु संयंत्र स्थापित किया जाएगा। तो देश का दूसरा सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र छोटी सरवन पंचायत के अंदर बांसवाड़ा में लगाया जाएगा। तो जो अपना रावत भाटा चित्तौड़ में है, चित्तौड़ के अंदर रावत भाटा है, वहाँ पर जो गांधी सागर अभ्यारण्य है, यहाँ पर देश का सेकंड और राज्य का पहला चीता सफारी केंद्र। तो ये क्वेश्चन भी अच्छा है कि चीता सफारी केंद्र हाल ही में कहाँ है, तो ये रावत भाटा चित्तौड़ के अंदर गांधी सागर अभ्यारण्य के अंदर खोला जाएगा। अफ्रीका से पांच चीते यहाँ पर लाए जाएंगे। बारह के अंदर है पोषित लाडो अभियान, सशक्त बारह अभियान। तो पोषित लाडो अभियान जो है वो बारह में चलाया जा रहा है। और कोटा के अंदर जो है वो शंभूपुरा नाम से एक जगह है, तो शंभूपुरा में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बना बनाया जाएगा। तो कोटा में क्या बनाया जाएगा, तो शंभूपुरा में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट एयरपोर्ट जो है वो बनाया जाएगा।
फिर जो रणथंभौर है, रणथंभौर के अंदर जो है वो कुल्हाड़ी बंद पंचायत अभियान चलाया जा रहा है। तो रणथंभौर के अंदर जो है वो कुल्हाड़ी बंद पंचायत चलाया जा रहा है। तो ये मिलान करवाने में पूछ लेंगे कि कुल्हाड़ी बंद कहाँ पर चल रहा है, मानस अभियान कहाँ पर चल रहा है, ठीक है, और ऐसे ऐसे पूछ पूछ लेंगे। फिर जो भरतपुर के अंदर हाल ही में जो है centre of ex centre of excellence for apiculture, तो एपीकल्चर के लिए जो है वो सेंटर फॉर एक्सीलेंस, तो ये भरतपुर में बनाया गया है। जयपुर के अंदर क्या है, तो जयपुर में जो प्लास्टिक से जो वेस्ट बनाने वाला रोड बनाना है, ये दूसरा अपने जो भारत का जो है वो दूसरा बना है। तो पहला कहाँ है, तो असम के अंदर बना है। कैसे कि ये प्लास्टिक से वेस्ट, जो प्लास्टिक का वेस्ट होता है उससे जो है वो रोड बना रहे हैं। फिर अजमेर, अजमेर के अंदर जो है वो जोधपुर के बाद में दूसरा आयुर्वेदिक एवं आयुर्वेदिक प्राकृतिक चिकित्सा विश्वविद्यालय बनेगा। तो जो आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी है वो पहले तो है जोधपुर में, दूसरी कहाँ है तो ये अजमेर में। और साथ ही में अजमेर में एक मोहन सागर कृत्रिम बांध का निर्माण किया जाएगा। तो पूछ सकते हैं कि मोहन सागर कृत्रिम बांध कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है कि ये अजमेर के अंदर है, ठीक है। और और मोहन सागर कृत्रिम बांध जो है वो कौन सी नदी पर बना है, तो ये बनास नदी के ऊपर बना हुआ है। तो अब अपने ये भी कंप्लीट हो गया। अब एक पोखरण है भनियाना, ये पोखरण है वो भनियाना कहाँ पर है, तो जैसलमेर के अंदर है। यहाँ पर 600 मेगावाट के सोलर प्रोजेक्ट की शुरुआत की जाएगी। तो पूछ सकते हैं कि भनियाना का संबंध कहाँ से है, तो जैसलमेर से यहाँ पर मेगावाट सो, सोलर पार्क जो है वो लगेगा। उसके बाद में कुछ और है, हाल ही में जो एक रिपोर्ट आई है जो कि भूगर्भ जल सर्वेक्षण रिपोर्ट है, ये जून के अंदर में जारी की गई है। तो इसमें जो है वो देश में जो सर्वाधिक जल के जो डार्क जोन राजस्थान में है तो उसके रिलेटेड है। तो इसकी संख्या जो है वो 203 पाई गई है। राज्य में डार्क जोन की संख्या 203 है। तो इसमें कैसे कैसे हैं, तो जो भूजल ब्लॉक की श्रेणियां बांटी गई है वो ऐसे कि सुरक्षित श्रेणी में तो अपने 38 ब्लॉक आते हैं, तो ये याद रखना है सुरक्षित श्रेणी में 38 है, अर्ध संवेदनशील में 22 है, संवेदनशील में 23 है और अति दोहित ब्लॉक है 216। तो याद रखना है आपको 216 तो एकदम ख़त्म हो चुके हैं, जो बहुत क्रिटिकल कंडीशन में वो 23 है, ठीक ठाक कंडीशन में है 22 और एकदम सेफ है 38, 22 थोड़े ठीक है, 23 थोड़े डाउन में है और 216 तो एकदम ख़त्म है। तो जो चार ही राज्य हैं जहाँ पर पानी जो का दोहन जो है वो कम हो रहा है, कौन से, एक तो दो तो ऊपर वाले, दो नीचे वाले, गंगानगर, हनुमानगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर। ये तो जो है वो 39 से 70 परसेंट तक ही दोहन कर रहे हैं, बाकी शेष जो है वो 100 परसेंट से भी ज़्यादा जो है वो इसका दोहन कर रहे हैं। जो अटल भूजल योजना है ये सत्रह जिलों में संचालित है और जो केंद्र और राज्य का इसमें फिफ्टी फिफ्टी परसेंट शेयर होता है। तो अटल भूजल योजना राज्य के सत्रह जिलों में संचालित की जा रही है। तो ये आपको याद रखना है कि सुरक्षित ब्लॉक अड़तीस है, अर्ध संवेदनशील बाईस है, संवेदनशील तेईस है, अति दोहित दो सौ सोलह है। टोटल 203 डार्क जोन की संख्या पाई गई है। फिर जो अपने जो मीथेन से जो हॉटस्पॉट है, मतलब कचरे के ढेर से जो मीथेन, मीथेन गैस अत्यधिक मात्रा में निकलती है, तो इस, इस रिपोर्ट के अंदर देश में शीर्ष 22 मीथेन हॉटस्पॉट है। तो 22 मीथेन हॉटस्पॉट्स में से राजस्थान में 4 है। कौन कौन से? तो बाड़मेर, जैसलमेर, तारानगर, चिड़ावा। बाड़मेर, जैसलमेर, तारानगर, चिड़ावा, चिड़ावा, तारानगर, जैसलमेर, बाड़मेर, चिड़ावा, तारानगर, जैसलमेर, बाड़मेर, ये 4 मीथेन के हॉटस्पॉट राजस्थान में पाए गए हैं। टोटल 22 हॉटस्पॉट है, लेकिन राजस्थान में 4 है। कौन कौन से हैं? बाड़मेर, जैसलमेर, तारानगर, चिड़ावा। फिर अपन टीबी मुक्त ग्राम पंचायत की बात कर लेते हैं। तो ये डॉक्टर्स डे के ऊपर इसका तीसरा चरण राजस्थान में शुरू हुआ है। हाल ही में डॉक्टर डे पे राजस्थान का इसके अंदर टीबी मुक्त जो है वो शुरू किया गया है। तो लगभग 2025 तक प्रदेश के अंदर प्रदेश को जो है टीबी मुक्त बनाना है। तो 2025 के अंदर प्रदेश को जो है वो टीबी मुक्त बनाना है, ठीक है। सभी लगभग 9325 ग्राम पंचायतों में ये अभियान चलाया जा रहा है, ठीक है। तो डॉक्टर डे पे इसको चलाया गया है। फिर आ, कुछ योजनाएं, कुछ कार्यक्रम है जो कि जैसे कि राज्य सड़क सुरक्षा पर एक्शन प्लान। तो राज्य सड़क सुरक्षा पर एक्शन प्लान, तो ऐसा प्लान बनाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान बन चुका है। आगामी 10 वर्षों के अंदर इसका प्लान तैयार किया जाएगा। 2030 तक हमारा लक्ष्य है कि जो सड़क दुर्घटना होती है उसके अंदर पचास परसेंट, परसेंट तक कमी लाना। इसका तीन चरणों में संचालित किया जाएगा। पहला 2025 से 27 है, फिर 27 से 30 है, फिर 30 से 33 है। तो इस तरह से प्लान चलेगा। तो ऐसा प्लान लाने वाला राजस्थान पहला रा, पहला राज्य बना है। तो जब भी पहले में राजस्थान आता है तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और ये पूछ भी लिए जाते हैं। अक्षय ऊर्जा नीति है जो कि 6 अक्टूबर 2023 को आई है और अक्षय ऊर्जा नीति 2023 में कुछ संशोधन किए गए हैं। तो अपना इसका लक्ष्य रखा ल, रखा था लगभग नब्बे हज़ार मेगावाट अक्षय ऊर्जा की स्थापित करना, ठीक है। अनुमानित निवेश था इसमें 4 लाख करोड़ का। तो इसमें हाल ही में आ, क्या जो चेंज किया गया वो ये कि जो भूमि आवंटन की डीएलसी दर थी उसमें 7.5 पर दिया जाएगा। तो ये राजस्व भू राजस्व नियम 2007 में संशोधन किया गया है। तो राजस्थान भू राजस्व नियम 2007 में संशोधन के बाद में जो भूमि आवंटन थी इसकी डीएलसी दर में 7.5 प्रतिशत ये पर ये जो है किया किया जा सकेगा। फिर नागरिक विमानन नीति, तो अपन ने कहा था कि जो किशनगढ़ के अंदर अवियाना में अपन ने जो है वो एक उड़ान प्रशिक्षण केंद्र बनाया था। तो ऐसा तीन जगह पर बनाया, तो किशनगढ़, झालावाड़ और भीलवाड़ा। किशनगढ़, झालावाड़, भीलवाड़ा। तो ये कौन सी नीति के द्वारा बने? तो ये बने हैं नागरिक विमानन नीति 2024। तो हाल ही ये क्वेश्चन आ सकता है नागरिक विमानन नीति कब आई? तो ये दो july 2024 की है, दो july 2024 की है। इसके अंदर जो है वो तीन जगह पर फ्लाइंग स्कूल बनेंगे, किशनगढ़, झालावाड़, भीलवाड़ा। इसके अलावा ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट कोटा में बनेगा, एरो सिटी जयपुर में बनेगी। जैसे जयपुर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और यहाँ पर जो है वो बहुत दूर, मतलब लगभग लगभग सभी जगह की फ्लाइट जाती है। तो जयपुर के आसपास की जो सिटी है इसको जो है वो एरो सिटी के नाम से बोला जाएगा। जैसे दिल्ली वगैरह में है तो यहाँ जयपुर में बनेगी। ग्रीनफील्ड के लिए अपन पीछे भी पढ़ के आए तो कोटा के अंदर है फ्लाइंग स्कूल जो है तीन जगह, किशनगढ़, झालावाड़, भीलवाड़ा।
ठीक है। और जो फिर एक चंबल मास्टर प्लान है, तो ये मध्य प्रदेश और राजस्थान के सहयोग से मध्य प्रदेश को जिम्मेदारी दी जाएगी। ए हेल्प योजना, ये ए हेल्प योजना है जो ऐसा करने वाला राजस्थान दूसरा राज्य बना है। इसके अंदर जो पशुपालक है, पशुपालक से संबंधित समस्याओं का आ, समाधान किया जाएगा, उनकी देखरेख की जाएगी। तो ए हेल्प योजना एनिमल हेल्प है, ये जुलाई में हाल ही में शुरू की गई है। ये ऐसा करने वाला राज्य दूसरा स्थान रखता है। मुख्यमंत्री रसोई योजना है, इसमें साढ़े चार सौ रुपये में सिलेंडर मिल जाएगा, बाकी का जो है उसमें आपके अकाउंट्स वगैरह में आ जाएगा। और इसके जो है इसमें कौन कौन शामिल है, तो इसमें वो बी पी एल और जो राष्ट्रीय जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम है N F N F S है, तो उसके लोगों को जो है ये मिलेगा। फिर गोविंद गुरु जनजाति क्षेत्र विकास योजना है, इसके अंदर जो है वो जो अपने वन वन अधिकार संभवित क्षेत्रों का आकलन करने के लिए एक रिपोर्ट, एक एटलस जो है वो तैयार किया जा रहा है। तो गुरु गोविंद गुरु जनजाति क्षेत्र विकास योजना का संबंध किससे है, तो ये जो वनों के आसपास जो है F R A forest reserve area atlas तैयार किया जा रहा है। फिर ई साक्ष्य, तो ये राजस्थान पुलिस के द्वारा लॉन्च किया गया है। जो जो भी इसका उद्देश्य है डिजिटल साक्ष्यों के रूप में एक ऐप के माध्यम से इनको संकलित करना और अपने क्लाउड के ऊपर भेजना, जिससे कि सारे के सारे सबूत किसी के भी जो है वो एक जगह पर मिल जाए। इसे किसने किसके द्वारा तैयार किया गया है ई साक्ष्य ऐप को, तो राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के द्वारा। तो नेशनल इंफॉर्मेशन जो सेंटर है इसके द्वारा ई साक्ष्य ऐप को जो है वो राजस्थान पुलिस के लिए लॉन्च किया गया है। फिर इसके अलावा कुछ और है जो अपने एक जुलाई 2024 से नए आपराधिक कानून लागू हो गए हैं, तो ये याद रखना है डेट एक जुलाई 2024 से नए आपराधिक कानून लागू हो गए हैं। और पाली के अंदर जो सादड़ी पुलिस थाना है वहाँ पे धारा 177 के तहत, धारा 177 के तहत जो है वो पहली F I F I R जो है वो दर्ज की गई है। तो पाली के अंदर जो सादड़ी पुलिस थाना है वहाँ पर इस कानून के तहत पहली एफ आई आर दर्ज की गई है। मुख्यमंत्री पशुपालन विकास कोष है जो ढाई सौ करोड़ का है, तो मुख्यमंत्री पशुपालन कोष की राशि क्या है, ढाई सौ करोड़ है, ये सीधा सीधा पूछ सकते हैं। और अपनी हाल ही में जो है मारवाड़ी भाषा को गूगल ट्रांसलेट में शामिल कर लिया गया है। फिर कुछ ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी हाल ही में युवा संसद कार्यक्रम हुआ है राजस्थान के अंदर जो 27 जुलाई को आयोजित हुआ था राष्ट्रमंडल संसदीय संघ के द्वारा, जिसमें जयपुर के तो 20 स्कूल थे और अन्य जिलों के लगभग 21 स्कूलों ने के इसमें भाग लिया। फिर है बाला साहब देवरस समरसता सम्मान समारोह, तो इसके अंदर जो किसे सम्मानित किया गया तो बाबा निरंजन नाथ महाराज को, बाबा निरंजन नाथ महाराज को बाला साहब देवरस समर्था सम्मान, बाला साहब देवरस समर्था सम्मान, इसमें बाबा निरंजन नाथ महाराज को सम्मानित किया गया है। फिर डेल्फिक परिषद का, डेल्फिक परिषद का तीसरा स्थापना दिवस, तो ये इसका आयोजन जयपुर में हुआ है। डेल्फिक परिषद का जो आयोजन है वो जयपुर में हुआ है। इसमें क्या क्या होता है, तो इसमें जो शास्त्रीय संगीत, नृत्य, फोटोग्राफी से जो युवाओं की भागीदारी को बढ़ाना होता है, तो इस इसका सम्मेलन डेल्फिक परिषद का सम्मेलन जयपुर के अंदर हुआ है।
फिर विश्व जनसंख्या दिवस है, तो ये आपको याद रखना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट मुझे लग रहा है विश्व जनसंख्या दिवस, तो ये क्वेश्चन आ भी सकता है। विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को आती है, तो एक और एक ग्यारह, तो ये याद रखना आपकी एक से एक बढ़ के जनसंख्या बढ़ती है, तो विश्व जनसंख्या दिवस तो ये है 11 जुलाई को। ये राजस्थान के अंदर ही, अपने जयपुर के अंदर ही जो राजस्थान इंटरनेशनल सेंटर है आर आई सी है, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया है विश्व जनसंख्या दिवस पर, ठीक है। और यहाँ पर जो जो पुरस्कार मिले हैं वो किस किस को मिले हैं, तो ये बांसवाड़ा ब्यावर को मिला है, राजस्थान में उत्कृष्ट कार्य हेतु बांसवाड़ा ब्यावर को मिला है, ठीक है। और P P I U C D निवेश निवेशन में जो है ब्यावर और सलूम्बर, तो बांसवाड़ा ब्यावर, ब्यावर सलूम्बर, बांसवाड़ा ब्यावर, ब्यावर सलूम्बर, तो उत्कृष्ट कार्य के लिए बांसवाड़ा ब्यावर और जो अपने निवेशन में है वो ब्यावर और सलूम्बर। एनवायरनमेंट सबमिट में जो है जयपुर के अंदर हुई है, तो इसका ये चौदह ग्रीन रेटिंग कंपनियों को पुरस्कार वितरण किए गए हैं। तो एनवायरनमेंट समिट जयपुर के अंदर आयोजित हुई थी, इसमें चौदह कंपनियों को जो है वो पुरस्कार वितरण किए गए हैं। फिर नज़र फोटो एग्जीबिशन, तो नज़र फोटो एग्जीबिशन भी कहाँ लगी है, तो नज़र फोटो एग्जीबिशन भी अपने जो जवाहर कला केंद्र जयपुर के अंदर है यहाँ पर लगी है, जो उन्नीस अगस्त को फोटोग्राफी दिवस होता है, तो नज़र फोटो एग्जीबिशन जवाहर कला केंद्र जयपुर में आयोजित हुई थी। जस्ट 2024, तो ये सी, सीतापुरा जयपुर है, जयपुर के अंदर जो जे है, तो जे के अंदर आयोजित हुआ था जश्न महोत्सव, जो कि ये क्या होता है, तो ये ज्वेलरी एसोसिएशन के द्वारा किया जाता है, जो इसके अध्यक्ष है वो कुशल चंद सुराणा जी, ठीक है। और इसमें जेम्स वर्ल्ड मैगजीन का लोकार्पण किया गया है, तो सीएम के द्वारा यहाँ पर जेम्स वर्ल्ड मैगजीन का लोकार्पण किया गया है। और कुशल चंद सुराणा जी को जो है वो लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड भी दिया गया है, Kushal Chand Surana life time achievement जैस 2024 के अंदर। फिर कुछ बजट के अंदर कुछ बातें हैं, तो जो अपने जो अपने वरिष्ठ नागरिक तीर्थ योजना एक योजना चलती थी, इसके अंदर जो हाल ही में जो है वो पंद्रह हजार यात्री को जो है वो स्पेशल ट्रेन के द्वारा अयोध्या स्थित राम मंदिर के दर्शन कराए जाएंगे। तो वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना में पंद्रह हजार यात्रियों को जो है वो अयोध्या स्थित राम मंदिर के दर्शन कराए जाएंगे। और जो लड़कियां हैं, लड़कियों को जो है वो पॉलीटेक्निक तकनीकी जो अपने पॉलीटेक्निक पाठ्यक्रम में प्रवेश दिलाने पर 500 लड़कियों को जो है मेरिट के आधार पर पाँच सौ स्कूटियाँ वितरित की जाएगी। तो प्रवेश लेने पर योग्यता आधारित जो है वो 500 स्कूटियाँ वितरित की जाएगी। वरिष्ठ नागरिक में पंद्रह हज़ार कर दिए, स्कूटियाँ कितनी है, 500 है, ठीक है। और हर संभाग स्तर पर राजस्थान फिनिशिंग स्कूल सेंटर की स्थापना की जाएगी, सभी संभागों पर, ये याद रखना है संभागों पर है, जिलों पर नहीं है, पंचायतों पर नहीं है। तो जो अपने ग्यारहवीं से बारहवीं महाविद्यालय में जो ग्यारहवीं और बारहवीं की और महाविद्यालय की लड़कियां हैं, इनको जो है वो तीन वर्षों में पचास हज़ार विद्यार्थियों को प्रशिक्षण दिलाना है, किसमें, राजस्थान फिनिशिंग स्कूल इसके अंदर। और जो अपने इसके अंदर प्रतिष्ठित कंपनियों के माध्यम से कॉरपोरेट सर्टिफिकेट प्रोग्राम संचालित कर, कर, करने के लिए। फिर विज्ञान केंद्र अलवर और भरतपुर में विज्ञान केंद्र की स्थापना अलवर भरतपुर में की गई है। विज्ञान केंद्र की स्थापना अलवर भरतपुर में की गई है। और भरतपुर में जो है वो डिजिटल प्लेटोरियम का स्थापना की गई है। भरतपुर में डिजिटल प्लेनिटोरियम की स्थापना की गई है। भरतपुर में डिजिटल प्लेनिटोरियम की स्थापना की गई है। जयपुर में स्टेट रिमोट सेंसिंग का जो अपना उपकेंद्र था, मेन तो कहाँ है जयपुर में रिमोट सेंसिंग का जोधपुर में है, लेकिन जयपुर में जो स्टेट रिमोट सेंसिंग का उपकेंद्र है तो जयपुर रिमोट सेंसिंग का उपकेंद्र जयपुर के अंदर है। स्टेट रिमोट सेंसिंग उपकेंद्र जयपुर में है और रिमोट सेंसिंग केंद्र कहाँ है वो तो जोधपुर में है, लेकिन जो उपकेंद्र है वो जयपुर में है। और जो एनसीसी कार्यालय हाल ही में स्थापित किए गए नागौर जैसलमेर बांसवाड़ा, नागौर जैसलमेर बांसवाड़ा, तो देखो एक बिल्कुल पश्चिम में, एक दक्षिण में, एक मध्य में, तो नागौर जैसलमेर बांसवाड़ा में एनसीसी कार्यालय है। फिर मुख्यमंत्री आयुष्मान बाल संबल योजना है, मुख्यमंत्री आयुष्मान बाल संबल योजना है, ये आपको याद रखना है। इसके अंदर जो दुर जो दुर्लभ जो दुर्लभ रोगों से पीड़ित बच्चे होते हैं उन्हें पाँच हज़ार रुपये मंथली जो है वो सहायता दी जाएगी। तो मुख्यमंत्री आयुष्मान बाल संबल योजना, तो आयुष्मान के नाम से काफ़ी सारी योजना है, मुख्यमंत्री आयुष्मान बाल संबल योजना पाँच हज़ार रुपये महीना दिया जाएगा। फिर जो शाहबाद बारह में शहरिया जनजाति है, यहाँ पर तीरंदाजी व जो तीरंदाजी और एथलीट एथलेटिक्स जो खेल अकेडमी है इसका जो है वो स्थापित की गई। तो कहाँ पर की गई है? बारह बारह में भी कहाँ? शाहबाद में। शाहबाद में जो शहरिया जनजाति है इसके वर्ग हेतु तीरंदाज तीरंदाजी और एथलेटिक खेल अकेडमी की स्थापना की गई है। तथा अजमेर जिला मुख्यालय पर एथलेटिक खेल अकेडमी अकादमी, तो एथलेटिक खेल अकेडमी तो दो जगह है, एक तो अजमेर में है और एक जो शहरियों के लिए है वो बारह में है। जो बीस हज़ार किसानों को जो है निःशुल्क जिप्सम उपलब्ध करवाया जाएगा, भूमि सुधार हेतु बीस हज़ार किसानों को जिप्सम उपलब्ध करवाया जाएगा। फिर प्रधानमंत्री मातृ वंदन योजना, तो जो प्रधानमंत्री मात मातृ वंदन योजना है इसमें जो दिव्यांग और जो गर्भवती महिला होगी, जो जो महिला जो दिव्यांग महिला है वो गर्भवती होती है तो उस टाइम पे जो है साढ़े छः हज़ार रुपये दिए जाते थे, लेकिन उसे बढ़ा करके जो है दस हज़ार रुपये कर दिया गया है। तो प्रधानमंत्री मातृ वंदन योजना के तहत उसे दस हज़ार कर दिया गया है। और जो टिश्यू कल्चर इसके लिए तो एक मैनेजमेंट के लिए वो बनाया है, फिर बाकी और इसमें कुछ है नहीं। और जो नशे के लिए जो है वो एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन किया गया है, तो नशे के अवैध कारोबार को रोकने के लिए एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन यहाँ पर किया गया है। भरतपुर और बीकानेर के अंदर जो है वो यूआईटी थे उसका उन्नयन करके जो है विकास प्राधिकरण का गठन किया गया। तो ये आपको याद रखना है, जो अपने जेडी टाइप की होते हैं तो वो डेवलपमेंट प्राधिकरण, तो जो डेवलपमेंट अथॉरिटी होती है जैसे जेडीए है जयपुर वाली अजमेर वाली है, तो ऐसे भरतपुर और बीकानेर में भी जो है विकास प्राधिकरण का गठन किया गया। तो ये पूछ सकते हैं कहाँ पर किया गया है, तो भरतपुर और बीकानेर के अंदर किया गया है। बाकी इसमें तो कुसुम जो कुसुम योजना के तहत चल रही थी, इसके अंदर जो कुसुम योजना अपनी चल रही है इसमें हैम मॉडल के माध्यम से 1000 मेगावाट अतिरिक्त ऊर्जा उत्पादन किए जाने की घोषणा की है। तो है जो कि कुसुम योजना चल रही है इसके अंदर जो है वो 1000 मेगावाट की अतिरिक्त सौर ऊर्जा उत्पादित की जाएगी। जो खुशियारा और पंडेर जहाज, खुशियारा तो है बारह के अंदर, पंडेर अपने जहाजपुरा शाहपुरा में है, तो शाहपुरा जो जिला बना है भीलवाड़ा के पास वाला, तो पंडेर जहाजपुर और खुशियारा बारह, खुशियारा बारह पंडेर जहाजपुर में औद्योगिक पार्क की स्थापना की घोषणा की गई है।
और अजमेर के अंदर जो IT park की स्थापना की घोषणा की गई है, अजमेर में IT park की घोषणा की गई है, औद्योगिक पार्क है शाह, शाहपुरा में और बारा में। तो अजमेर में एक और चीज़ थी अभी हाल ही में ऊपर एथलेटिक अकेडमी भी जो है वो अजमेर के अंदर स्थापित की गई है। फिर जो सीयूटी के प्रावधान में तो आपको पता ही है कि जो है चालीस परसेंट की नॉर्मल के लिए, एस सी एस टी के लिए पैंतीस परसेंट अनिवार्य रखी गई है। और बाकी जो अपने जो एम्स दिल्ली है, एम्स दिल्ली की तौर तर्ज पर जो है Rajasthan institute of medical sciences जो अपने हैं उसकी स्थापना की जाएगी। जैसे एम्स दिल्ली में वैसे ही Rajasthan institute of medical sciences की स्थापना की जाएगी। और विजयदान देथा का जो विजयदान देथा साहित्य उत्सव है जो प्रतिवर्ष मनाया जाएगा। और उसके अलावा कृषि मंडी खोलने के लिए डेढ़ सौ बीज बैंकों की स्थापना की जाएगी। तो ये याद, नाम याद रखना, तीन जगह कृषि मंडी खोलने हेतु डेढ़ सौ बीज बैंकों की स्थापना की जाएगी। परबतसर डिडवाना कुचामन में, सेड़वा चौहटन में, भाड़ोती सवाई माधोपुर में। तो पहले तो तीन जिले याद रखो, चौहटन, सवाई माधोपुर, डिडवाना कुचामन, डिडवाना कुचामन, चौहटन और सवाई माधोपुर। तो परबतसर है, परबतसर डिडवाना कुचामन का, सेड़ता सेड़वा सेड़वा चौहटन में है और ये भाड़ोती सवाई माधोपुर में। यहाँ पर कृषि बैंक खोलने की, जो कृषि बीज बैंक की स्थापना की जाएगी, ठीक है। और आसींद क्षेत्र में शिकार पर प्रतिषेध लगाते हुए इसे आखेट निषेध क्षेत्र घोषित किया गया है। तो आखेट निषेध क्षेत्र, आखेट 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 से याद रखना आसिंद, आखेट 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 आसिंद। तो आखेट निषेध क्षेत्र किसे? आसिंद को। खेल स्टेडियम का निर्माण तीन जगह पर है, एक तो बाली पाली में है, खींवसर नागौर में है, फलोदी में तीन जगह है, लोहावट बापिणी दुचू। तो दुचू बापिणी लोहावट, लोहावाट बापिनी दुचू ये तो फलोदी में है, खींवसर नागौर में है, बाली जो है वो पाली में, बाली बाली, बाली पाली खींवसर नागौर फलोदी जो है अपने ये लोहावट, याद रखना। साढ़े चार सौ रुपये में किन किन को मिलेगा? तो बीपीएल को, पर जो पीएम उज्ज्वला योजना थी उनको, और नेशनल सिक्योरिटी फूड वालों लोगों को ये मिलेगा। अजमेर जयपुर स्थित राजस्व मंडल, जो अजमेर में तो था राजस्व मंडल, जयपुर में था कर मंडल, इन दोनों का एकीकरण कर दिया है। तो ये पूछ सकते हैं कि हाल ही में किसी का एकीकरण किया है, तो अजमेर और अजमेर और राजस्थान के राजस्व और कर मंडल का एकीकरण कर दिया गया है। फिर एक आश्रय योजना, ये थोड़ी इंपॉर्टेंट है आश्रय योजना। आश्रय योजना में कि जो कच्ची बस्ती में अभी भी जो घर है उन कच्ची बस्ती को पक्का घर बनाना और हर प्रत्येक परिवार को जो है पक्के घर के लिए एक लाख रुपए की राशि देना। जैसे पीएम आवास योजना में एक लाख बीस हज़ार देते हैं, वैसे ही इसके अंदर जो है वो एक लाख रुपए की राशि दी जाएगी आश्रय योजना के अंदर। जो अपने centre centre emergency response team की तर्ज पर जो है वो अपने रास्ता इसमें राज्य कंप्यूटर सुरक्षा घटना प्रतिक्रिया संचालन केंद्र की भी स्थापना कर दी गई है। तो राज्य कंप्यूटर सुरक्षा घटना प्रतिक्रिया का यहाँ पर घोषणा कर दी गई। जो पत्रकार होते हैं, पत्रकार के बच्चों को जो है वो स्कॉलरशिप वगैरह यहाँ पर दी जाएगी, उसके लिए भी घोषणा की गई है।
पुरस्कार की बात कर लेते हैं तो जो हाल ही में अपन ने बात की थी कि वो पुरस्कार परमवीर चक्र और ये दो दो अलग अलग श्रेणी के मिलते हैं, तो ये हाल ही में चर्चा में क्यों रहे हैं, तो कुछ छत्तीस लोगों को ये पुरस्कार मिले, जिसमें अपन ने देखा था विजय भांबू और एक बोहरा, तो विकास विकास भांबू और एक बोहरा, तो उनको मिले थे। तो ये आपको याद रखने हैं, छत्तीस लोगों को हाल ही में मिले हैं, दस कीर्ति चक्र और छब्बीस जो है वो शौर्य चक्र मिले हैं। फिर अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा को जो है वो ओलंपिक बॉर्डर से ओलंपिक ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित होने वाले दूसरे भारतीय बने हैं, ठीक है। और में शामिल हुए, ये इतना इम्पोर्टेंट है नहीं। फिर है जो पैंसठवें इंटरनेशनल मैथ ओलंपियाड में भारत का चौथा स्थान रहा है, तो जो मैथ्स का ओलंपियाड हुआ है इसमें भारत की रैंक चौथी रही है और भारत ने जो है वो कुल पाँच पदक जीते हैं, चार गोल्ड एक सिल्वर। और जो मसाला वाला है, मसाला पुरस्कार 2024, ये स्वप्ना कलिंगल, तो कलिंगल, स्वप्ना कलिंगल, ये इन्हें मसाला पुरस्कार स्वप्ना कलिंगल को मिला है, स्वप्ना कलिंगल को मिला है। जो पीएम स्वनिधि योजना है इसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य मध्य प्रदेश बना है। पीएम स्वनिधि योजना, पीएम स्वनिधि योजना इसमें पर, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य तो मध्य प्रदेश बना है। नवाचार श्रेणी में असम बना है और शहरी स्थानीय निकायों के अंदर नई दिल्ली बना है। तो दिल्ली नगर निगम तो शहरी स्थानीय निकायों में बना है। पीएम स्वनिधि योजना के तहत अपन बात करें, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है, नवाचार श्रेणी में असम है, शहरी स्थानीय निकायों के अंदर दिल्ली नगर निगम है। फिर मिस यूनिवर्सल पेटिट, तो मिस यूनिवर्सल पेटिट ये सुश्री हैंग हैंगडे, सुश्री हैंगडे ये कर्नाटका की है, सुश्री हैंगडे, इन्हें miss universal petit, miss universal petit का खिताब मिला है सुश्री हैंगडे। तो हैंग हैंग हैंगडे और पेटिट, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। फिर गो, गोल्डन सैंड मास्टर, तो ये गोल्डन सैंड मास्टर अवार्ड है, ये गोल्डन सैंड मास्टर अवार्ड है, गोल्डन सैंड मास्टर अवार्ड इसके विजेता है सुदर्शन पटनायक। सुदर्शन पटनायक यह सेंट पीटर्स पीटर्सबर्ग में आयोजित हुई थी, सुदर्शन पटनायक को मिला है गोल्डन सैंड मास्टर्स अवार्ड, तो ये पूछ सकते हैं। फिर खेल के अंदर बात कर लेते हैं, तो जो अपना <clears throat> सम्राट पृथ्वीराज चौहान खेल महाकुंभ था, ये अजमेर के अंदर आयोजित हुआ था, ठीक है। तो इसका तीसरा संस्करण था। मेवाड़ प्रीमियम लीग है जो उदयपुर में आयोजित हुई थी, इसके विजेता है डूंगरपुर ड्रैगन्स। तो मेवाड़ में आयोजित होगी तो सीधी सी बात है डूंगर ड्रैगन्स जीते गई। फिर कुछ खेल है और इनसे संबंधित कुछ आ, इनके खेल, कुछ जिले और वो है संबंधित। तो पवन कुमावत ये वेट लिफ्टर है जो कि जयपुर के हैं। इन्होंने हाल ही में जो कजाकिस्तान के अंदर आ, से जो चैंपियनशिप हुई थी इसमें स्वर्ण पदक जीता है। तो पवन कुमावत ये वेट लिफ्टर है, जयपुर के हैं, 76 कैटेगरी में कजाकिस्तान में आयोजित होने वाली ग्यारहवीं जो वर्ल्ड लिफ्टिंग चैंपियनशिप है इसमें स्वर्ण पदक जीता है। फिर है अजरुद्दीन, अजरुद्दीन भी वेट लिफ्टर है, ये डीग के हैं, ये भी वेट लिफ्टर है, डीग के हैं, ये भी उसी कजाकिस्तान में आयोजित होने वाली प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीते हैं। तो पवन कुमावत और अजरुद्दीन, पवन कुमावत जयपुर, अजरुद्दीन डीग, दोनों की दोनों एथलीट है, दोनों ने गोल्ड जीता है, दोनों ने कजाकिस्तान वाली में जीता है। कजाकिस्तान वाली में गोल्ड लाने वाले वेट लिफ्टर दो है, पवन कुमावत जयपुर के, अजरुद्दीन डीग के। फिर एक कुशाग्र सिंह, ये है राइफल शूटिंग जयपुर के हैं, इन्होंने भी जो है वो आ,
जो वैश्विक कप चैंपियनशिप में भाग लिया था। फिर जो है अनंतजीत सिंह नरूका, महेश्वरी चौहान, अनंतजीत सिंह नरूका, महेश्वरी चौहान, ये दोनों निशानेबाज है। अनंतजीत सिंह नरूका टोक, महेश्वरी चौहान जालोर, महेश्वरी चौहान जालोर, अनंतजीत सिंह नरूका टोक, दोनों के दोनों ने जो है वो पेरिस ओलंपिक में भाग लिया था और इन्होंने जो है वो ये चौथी रैंक के समथिंग में रहे थे। और कशिश गुज्जर, अश्विनी बिश्नोई, कशिश गुज्जर, अश्विनी बिश्नोई, ये कुश्ती से संबंधित है, भीलवाड़ा से है। इन्होंने जो है वो जॉर्डन में आयोजित होने वाली अंडर सत्रह कुश्ती में गोल्ड मेडल जीता है। तो गोल्ड मेडल कुश्ती में तो ये कशिश गुज्जर, अश्विनी बिश्नोई, ठीक है, भीलवाड़ा के हैं। और जय नारायण चौधरी ये खेल प्रशासक नियुक्त हुए हैं। भारतीय जो वॉलीबॉल टीम थी उसके कोच नियुक्त हुए हैं। महिला जो वॉलीबॉल टीम के कोच जय नारायण चौधरी नियुक्त हुए हैं। पवन कुमावत अजरुद्दीन, पवन कुमावत अजरुद्दीन ये वेट लिफ्टर है जिन्होंने कजाकिस्तान में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। और दो अश्विनी गुज्जर और अश्विनी कशिश गुज्जर, अश्विनी बिश्नोई, इन्होंने कुश्ती में भीलवाड़ा के हैं और गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। और अनंतजीत सिंह नरूका, महेश्वरी चौहान ने पेरिस में भाग लिया था। फिर है महिला cricket Asia cup T twenty, तो इस ये श्रीलंका में आयोजित हो रहा है महिला क्रिकेट एशिया कप। तो इसे भारत जो है ये नौवां संस्करण था, भारत ने अभी तक सात बार जीता है, अब की बार भारत जो है वो हार गया है और श्रीलंका यहाँ पर जीता है। तो भारत सात बार ये मैच जीता है। और बाकी जो जो दक्षिण भारत की महिला क्रिकेट सीरीज चल रही थी, तो भारतीय दक्ष भारत और दक्षिण की अफ्रीका महिला जो क्रिकेट सीरीज चल रही है, भारत और दक्षिण अफ्रीका महिला क्रिकेट सीरीज में तीन मैच होते हैं, एक तो टेस्ट मैच होता है, एक टी ट्वेंटी होता है और एक वनडे होता है। तो टेस्ट मैच को भारत ने जीता है, टी ट्वेंटी को जो है वो ये ड्रॉ हो गया था और जो वनडे मैच था वो भी भारत ने जीता है। तो ये तीनों के तीनों मैच जो है वो एम चिदम्बरम स्टेडियम में खेले गए। तो पिछली बार एक स्टेडियम से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा था कि कौन से खेल कहाँ पर आयोजित हुए, तो ये भी याद रखना, चेन्नई के जो एम चिदम्बरम स्टेडियम है, चेन्नई के एम चिदम्बरम स्टेडियम के अंदर ये खेल आयोजित हुआ है। तो कौन सा, भारत और दक्षिण अफ्रीका महिला क्रिकेट सीरीज, इसमें टेस्ट तो भारत ने जीता है, वनडे भारत ने जीता, लेकिन टी ट्वेंटी मैच ड्रॉ हो गया था। और ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। आईसीआईसीआई रैंक के जो आईसीआईसीआई रैंक जारी हुई है, इसके अंदर जो कप्तान का अवार्ड मिला है वो तो रोहित शर्मा को मिला है। इसके अलावा जो प्लेयर ऑफ द मंथ मिला है वो जस, जसप्रीत बुमराह, बुम बुम बुमराह और स्मृति मंधाना जो कि महिला खिलाड़ी है, तो स्मृति मंधाना जसप्रीत बुमराह को मिला है। जो शीर्ष ऑलराउंडर का खिताब है वो अपने हार्दिक पांड्या को मिला है। हार्दिक पांड्या कौन सा मिला, ऑलराउंडर का, player of the month Jasprit Bumrah और स्मृति मंधाना कप्तान का मिला रोहित शर्मा को मिला है, ठीक है। और पूर्व क्रिकेट खिलाड़ियों की जो एक टूर्नामेंट चैंपियनशिप चल रही थी, वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड, तो लेजेंड 2024 के फाइनल में जो है वो पाकिस्तान को हराकर भारत ने ये खिताब जीत लिया है।
ठीक है। और हाल ही में जो इंडिया टीम के नए कोच कौन है, गौतम गंभीर है। राहुल द्रविड़ की जगह पर रा, राहुल द्रविड़ की जगह स्थान पर गौतम गंभीर को बनाया गया है। फुटबॉल के तीन यहाँ पर जो कप का आयोजन हुआ है, एक तो कोपा अमेरिका कप, एक यूरो कप और एक डूरंड कप। तो जो तीन कप है तो पूछ सकते हैं कि इन तीनों कपों का संबंध कहाँ से। तो पहला तो है आ, फुटबॉल का कोपा कप, कोपा, और ये तो जीता है अर्जेंटीना ने, अमेरिका में आयोजित हुआ था। कोपा कप अर्जेंटीना ने जीता है, जिसके कप्तान थे लियोनेल मेसी। और जो यूरो कप है, यूरो कप को जीता है स्पेन ने, यूरो कप को स्पेन ने, और कोपा कप को अर्जेंटीना ने। और जो डूरेंट कप है इसको जो है वो north east north east football club, ऐसे है नॉर्थ ईस्ट फुटबॉल क्लब ने जीता है, ठीक है। तो ये सबसे पुराना ये है। और जो फार्मूला वन रेस है ये बारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं, तीन बारहवीं, तेरहवीं और चौदहवीं का सत्र 2024 में हुआ। तो इसमें जो विजेता रहे हैं वो तो रहे हैं, याद रखना कि जो फार्मूला वन रेस होती है, कार की रेस होती है, इसमें हेलमेट लगाना जरूरी होता है। तो याद रखना कि हैमिल्टन, तो लुइस हैमिल्टन बारहवीं भी लुइस हैमिल्टन ने जीती और चौदहवीं भी लुइस हैमिल्टन ने जीती है। लेकिन तेरहवीं कौन सी किसने जीती है, ऑस्कर जैक ने, क्योंकि ये जैक लगाने लग गए थे तो गाड़ी में जैक लगाते हैं, तो याद रखना ऑस्कर जैक ने तो तेरहवीं जीती है और चौदहवीं जो है वो वापस से हैमिल्टन ने जीती है, तो ये याद रखना। फिर शतरंज के अंदर जो F I D world championship 2024 हुई है, F I D world championship, तो इसमें एफ आई डी आ रहा है, डी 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 से याद रखना D Gukesh, F I D D D D D से याद रखना डी गुकेश भारत के, और डिंग लीरेन, जो कि दोनों के नाम से देख सकते हो आप, डी गुकेश और डी लीरेन चीन के, इन दोनों के बीच में आयोजित होने वाला है, सिंगापुर में आयोजित होगा F I D I world championship. फिर जो लियोन मास्टर्स खिताब है, मास्टर खिताब जीता विश्वनाथ आनंद ने, ये दसवीं बार ये खिताब जीता है। तो ये और ये लियोन मास्टर्स खिताब किसने, विश्वनाथ आनंद ने। फिर जो एथलेटिक्स है, एथलेटिक्स के अंदर जो भारतीय रेसलर थे अविनाश सांबले, अविनाश सांबले के अंदर जो है तीन हज़ार जो मीटर की जो स्पीड रेस होती है उसको आठ मिनट आठ मिनट नौ सेकंड में पूरा कर लिया, लेकिन फिर भी ये छठे स्थान पर रहे हैं। तो याद रखना इब्राहिम सी में इसमें जीते। तो ये आपको तो याद रखना है कि भारतीय रेसलर कौन से थे जिन्होंने डायमंड लीग के अंदर जो है पेरिस डायमंड लीग में, पेरिस डायमंड लीग के अंदर इतना अच्छा रिकॉर्ड बनाया, वो कौन है, अविनाश सांबले। अविनाश सांबले हैं, इन्होंने जो है वो पेरिस डायमंड लीग के अंदर अच्छा खासा रिकॉर्ड बनाया। फिर स्क्वैश है, इसके अंदर जो है इसका आयोजन जो है जोहार जोहर मलेशिया के अंदर, जोहर मलेशिया में हो रहा है, एशियाई स्क्वैश डबल चैंपियनशिप 2024। तो जो पुरुष का खिताब है वो अभय सिंह और सेंथिल कुमार ने जीता है, और जो महिला का खिताब है वो आइफा अज आइफा अजमान और आयरा अजमान जो कि मलेशिया की है। और मिश्रित के अंदर जो है वो अपने एक तो अभय सिंह भारत के गए हैं और दूसरे जोशना चिन चिनपा, तो जोशना चिनप्पा, जोशना चिनप्पा और अभय सिंह ये तो मिश्रित में है, और अभय सिंह और सेंथिल कुमार जो कि पुरुष में है। महिला में आइफा अजमान और आयरा अजमान दोनों मलेशिया से हैं। फिर वर्ल्ड जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप, इस, इसको जो है शौर्य बावा, शौर्य बावा ने कांस्य पदक इसमें जीता, ये जीतने वाले दूसरे पुरुष विजेता रहे हैं। फिर टेनिस, टेनिस के अंदर है Lagos, Lagos world table tennis, इसमें भारत ने जो है वो तीन गोल्ड, दो सिल्वर, पाँच ब्रॉन्ज जीते हैं। तो गोल्ड जीतने वाले हैं श्रीजा अकुला, श्रीजा अर्चना और मानव ठक्कर, हर हरमनप्रीत, हरमीत देसाई, हरमीत देसाई, मानव ठक्कर, श्रीजा अर्चना, ये तो महिला में है। और महिला एकल में है श्रीजा अकुला, और महिला युगल में है श्रीजा और श्रीजा अकुला और अर्चना, अर्चना और श्रीजा अकुला, मानव ठक्कर और हरमीत देसाई, ये पुरुष युगल में है। और यू, यूकी भा, यूकी भामरी, यूकी भामरी ये टेनिस प्लेयर है। और इसके बाद में है जो शीतकालीन ओलंपिक है, इसका आयोजन जो है फ्रांस में होगा। शीतकालीन पैरा ओलंपिक के 2030, शीतकालीन पैरा ओलंपिक 2030 मेजबानी फ्रांस करेगा। जो शीतकालीन पैरा ओलंपिक 2030 मेजबानी फ्रांस करेगा, ठीक है। जो अपने जो अपने ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम्स है, ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम में ये सऊदी अरब करेगा। तो ई स्पोर्ट्स गेम्स 2025 की मेजबानी सऊदी अरब, और जो पैरा ओलंपिक 2030 की मेजबानी फ्रांस, और ई स्पोर्ट्स की जो है वो ई स्पोर्ट्स गेम्स 2025 की मेजबानी सऊदी अरब करेगा। और जो एशिया, जो क्रिकेट का एशिया कप है वो उसकी मेजबानी भारत करेगा। क्रिकेट एशिया कप 2025 की भारत, और जो ई स्पोर्ट्स गेम 2025 की सऊदी अरब, और जो ओलंपिक पैरा ओलंपिक शीतकालीन पैरा ओलंपिक 2030 की मेजबानी फ्रांस करेगा, ठीक है। फिर इंग्लिश इंग्लिश चैनल को पार करने वाले सबसे युवा पैरा तैराक बनी जी आर ओ ए। तो जी आई जी आर ओ ए ने जो है वो इंग्लिश तैराक को पार करने वाली सब सबसे युवा पैरा तैराक बनी है। केन्या के धावक थे लॉरेंस चेरोन पर सात वर्ष का प्रतिबंध। केन्या के एक धावक थे लॉरेंस चेरोनो, तो उन्होंने पर सात वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया गया है। अब अपन बात कर लेते हैं, कुछ नियुक्तियां हैं, फिर बस थोड़ी सी बची है, दो पेज ही बचे हैं, ठीक है। तो अपन नियुक्तियों की बात कर लेते हैं। नियुक्तियां तो जो हाल ही में जो है वो नियुक्तियां सुप्रीम कोर्ट में दो नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की है। तो दो नए न्यायाधीश कौन कौन है? तो एक जस्टिस आर महादेवन और एक जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह। कोटेश्वर सिंह तो मणिपुर के हैं, मणिपुर से कोई जज बनने वाले पहले व्यक्ति हैं। तो जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह महादेव, तो ये दोनों में याद रखना, एक में तो महादेव देवन, तो महादेव का नाम आ रहा है, दूसरे में कोटेश्वर, तो जिनके पीछे श्वर लगता है वो उनका नाम महादेव होता है। तो महादेवन कोटेश्वर, उन दोनों में ही श्वर आ रहा है। मोनोलो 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 कॉर्केज, ये स्पेन के, ये भारतीय फुटबॉल टीम के मुख्य कोच नियुक्त हुए हैं, मोनोलो कॉर्केज। फिर अजिंक्य नाइक मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे युवा अध्यक्ष बने। हेमंत सोरेन ये झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं, हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री बने।
तो लोकसभा में जो अपने विपक्ष के नेता है वो तो राहुल गांधी जी है। मुख्य सचेतक है जो के सुरेश है, मुख्य सचेतक के हैं लोकसभा में, मुख्य सचेतक के सुरेश है। फिर डॉक्टर गंगाधर है, इन्हें राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति किया गया है। तो डॉक्टर गंगाधर है, इनके राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग में इन्हें अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। रवि अग्रवाल है, इन्हें सीबीडीटी के अध्यक्ष नियुक्त किए गए। रवि अग्रवाल सीबीडीटी के अध्यक्ष, डॉक्टर गंगाधर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के अध्यक्ष। फिर ये कुछ निधन हो गए हैं, ये निधन तो मुझे इतने इंपॉर्टेंट लगते नहीं है इनमें से कुछ भी। फिर भी सुभाष दांडेकर ये स्टेशनरी ब्रांड के जो है वो फाउंडर थे। कमला पुजारी ये जैविक खेती के लिए प्रसिद्ध किसान है। कमला पुजारी ये खेती के लिए, कमला किसान कैसे किसान कैसे कमला। पुष्पेंद्र दांडेकर ये केमिकल के, ये एक स्टेशनरी केमिकल ब्रांड के जो है वो वो थे फाउंडर। फिर थे शैली डुवेल, शैनी डुवेल एक अमेरिका अभी अभी नेत्री थी, तो हीरोइन थी डुवेल, ये डुवेल रोल रोल करती थी, ऐसे याद रख लेना। अमेरिका अभिनेत्री है, हीरोइन है, जो कि तीन वुमेन्स मूवी के लिए इन्होंने कान इन्हें जो है कांस फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का तीन बार वो जो है अवार्ड मिल चुका है। फिर भूपिंदर सिंह रावत, इन्हें भारतीय, ये भारतीय फुटबॉलर बने, भूपिंदर सिंह रावत भारतीय फुटबॉलर है। हमजा हज इंडोनेशिया के पूर्व उपराष्ट्रपति, ये भी इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। फिर है आलिया आलिया नीलम, ये थोड़ा अच्छा है, ये लाहौर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुई है। तो आलिया नीलम जो है वो लाहौर उच्च न्यायालय की जो है मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुई है। फिर है दीपा मलिक, ये एशियन पैरा ओलंपिक कमेटी के दीपा मलिक, ये जो है भारत की पहली महिला पैरा ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता है। तो भारत की पहली ओलंपिक पहली महिला पैरा ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता कौन है? दीपा मलिक है, जिन्हें हाल ही में एशियन पैरा ओलंपिक कमेटी का जो है वो साउथ एशिया का प्रतिनिधि नियुक्त किया गया। तो इन्हें जो है साउथ एशिया का प्रतिनिधि नियुक्त किया। कैप्टन सुप्रीता सिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने वाला है कहीं ना कहीं एग्जाम में। तो कैप्टन सुप्रीता सिटी ये दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात किया गया किया की जाने वाली महिला बनी है। तो कैप्टन सुप्रीति सिटी और कैप्टन शिवा चौहान चौहान है जो उदयपुर से राजस्थान से संबंधित है, ये सियाचिन ग्लेशियर पर तैनात होने वाली पहली महिला थी। ठीक है, तो ये काफ़ी करंट में रहा था और ये कई एग्जाम में पूछा भी था जब ये कैप्टन शिवा चौहान बनी थी। तो अभी कैप्टन सुप्रीति सिटी जो है बनी है। कुछ चर्चित स्थानों के नाम चेंज हुए हैं, जैसे दरबार हॉल का नाम गणतंत्र मंडल, अशोक मंडल का अशोक हॉल का नाम अशोक मंडल, अशोक हॉल का नाम अशोक मंडल, दरबार हॉल का हॉल गणतंत्र मंडल मंडल। कुछ महत्वपूर्ण दिवस है, जीएसटी दिवस एक जुलाई को है, विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को है, और जो पच्चीस जून को ये इंपॉर्टेंट है, संविधान हत्या दिवस पच्चीस जून को है, संविधान हत्या दिवस पच्चीस जून को है। और रेत और धूल के तूफानों का मुकाबला करने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है वो बारह जुलाई का है। ग्यारह जुलाई को जनसंख्या है और बारह जुलाई को जो है जो जनसंख्या इतनी हो गई तो हम जो है रेत के तूफानों से भी जो है मुकाबला कर लेंगे। उन्नीस जुलाई को जो है अपना विश्व फोटोग्राफी दिवस था, वो इसमें है नहीं। तो ठीक है, तो ये जो है वो इस महीने का current affairs भी जो है वो कंप्लीट हो चुका है अपना। लगभग लगभग अपन ने अगस्त पूरा कर लिया है। एक घंटे का वीडियो है और ये लगभग एक घंटे पंद्रह मिनट का वीडियो अपना जुलाई का है। ऐसे ही आपको जो है वो दस जो अपने बारह महीने के आपको बारह वीडियोस मिलेंगे, लगभग एक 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 घंटे सवा घंटे का वीडियोस आपको कम्प्लीटली मिलेगा। इस वीडियो को आप दो या तीन बार अच्छे से सुन ले, खाना खाते हुए, कहीं ट्रैवल करते हुए आप इसको सुन ले आराम से। आपको जो करंट, क्योंकि करंट के कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन आएंगे और वो लगभग इसमें से काफ़ी हद तक का, मतलब आ जाते हैं जो, क्योंकि जित बहुत कम मैटर है तो इसमें से अधिकतर क्वेश्चन जो है वो आ जाते हैं। सारे तो नहीं आते पर अधिकतर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आप इनको जो है रिवीजन करते जाएं। अगर आप कहीं और से भी पढ़ रहे हैं तो भी आपने कोई गाइड मूमल वगैरह, क्रोनोलॉजी, कोई विजन, कोई दृष्टि, कोई स्प्रिंग बोर्ड, कहीं से भी आप पढ़ रहे हैं तो, तो भी आप इस वीडियोस को देखें, इसमें आपको बेनिफिट ही मिलेगा। कहीं ना कहीं जो है वो आपको इसके अंदर आपको क्वेश्चंस वगैरह मिलेंगे। तो विकास सर के द्वारा ये जो बनाई गई पीडीएफ है वो थी, तो पीडीएफ का लिंक आपको मिल जाएगा। और वीडियो को शेयर करें जो भी आपके दोस्त आरएस वगैरह दे रहे हैं उनके साथ में, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.